So hello everyone, today I am going to start evolution, जो जेनेटिक्स का सबसे लास्ट चैप्टर है that is the evolution, उसको हम लोग पढ़ेंगे। और मैं इससे बहुत इजी बनाने जा रही हूँ, एक ही शॉट में मैं ये लेक्चर ख़त्म करूँगी। और if you will follow the same sequence तो आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा, काफ़ी आसान लगेगा, ठीक है। तो देखिए evolution में हमें क्या पढ़ना है, हम जो है अपने आ, क्या कहते हैं Universe की ओरिजिन के बारे में। देखिए evolution में हम पहले देखेंगे कि Universe की ओरिजिन कैसे हुई, और उसके बाद हम देखेंगे कि Universe पे अर्थ की ओरिजिन कैसे हुई और अर्थ पे फिर लाइफ की ओरिजिन कैसे हुई। ओके, फिर लाइफ की ओरिजिन में भी हमें ये देखना है कि सबसे पहली लाइफ की ओरिजिन कैसे हुई, उससे जो है मल्टी सेलर ऑर्गेनिज्म कैसे बने, फिर एक एक लाइन में हम लोग देखेंगे evolution कैसे कैसे हुआ है, फाइनली कहाँ तक ह्यूमन बींग्स तक देखेंगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ें मैं एक जगह मैंने बना दिया है, इसको एक जगह मैं आपको पढ़ाऊंगी, क्योंकि एनसीईआरटी ने evolution को कुछ पहले स्टार्टिंग में दे दिया है उसका थोड़ा सा पार्ट, और फिर उसको लास्ट में दिया है, ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution के बारे में लास्ट में दिया है। तो मैं पहले इन सब चीज़ों को मैंने एक जगह करना पढ़ा देती हूँ, ये काफ़ी आसान हो जाएगा आपके लिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, that is the evolution. So evolution में हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि जो है हमारे Universe की ओरिजिन कैसे हुई थी। तो जो हमारा टॉपिक है evolution, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे कुछ जो है ना ईयर्स वगैरह याद रखने हैं कि मतलब जैसे origin of Universe कब हुआ था, और इसके अलावा हम बात करेंगे कि ये जो आ, क्या कहते हैं अर्थ की ओरिजिन कब हुई थी, अर्थ पे लाइफ की ओरिजिन कब हुई थी, फर्स्ट सेल कब बना था, तो कितने मिलियन ईयर एगो बना था, कितने बिलियन ईयर एगो बना था, ये सब हम लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो आप एकदम अटेंटिव होके फोकस्ड होके आप इसको समझेंगे ना तो सारी चीज़ें एक जगह आपको समझ में आ जाएंगी। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करने जा रहे हैं, हम देखेंगे अबाउट we can say यहाँ पे evolution में हम लोग कई चीज़ें देखें। पहले हम देखेंगे origin of universe, origin of universe, ठीक है ना। और फिर Universe में ओरिजिन, फिर उसके बाद क्या हुआ, origin of earth, ठीक है, origin of earth, और फिर origin of life, origin of life. एकदम अटेंटिव होके आपको इन सब चीज़ों को समझना है। तो देखिए Universe की ओरिजिन के लिए एक थ्योरी दिया गया था जिसको हम कहते हैं big bang theory. Big bang theory, big bang theory जो है ना आपसे पूछा जाता है कि ये किसके लिए है, तो you have to answer कि this is proposed for the origin of universe. तो Universe की जो ओरिजिन हुई थी अप्रॉक्सीमेटली 20 बिलियन ईयर्स एगो हुई थी, ठीक है ना, 20 बिलियन ईयर्स अगो। अब देखिए जहाँ जहाँ बिलियन ईयर एगो होगा मैं उसको बी वाई ए लिखूंगी, जहाँ जहाँ मिलियन ईयर एगो होगा मैं उसको एम वाई ए लिखूंगी, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बिग बैंग थ्योरी क्या कहती है कि काफ़ी तेज़ एक एक्सप्लोजन हुआ, ठीक है ना, काफ़ी तेज़ 20 बिलियन ईयर एगो एक काफ़ी तेज़ एक्सप्लोजन हुआ। तो यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ ह्यूज एक्सप्लोजन, ठीक है ना। जो आप देखिए इसको मैं समझाने को दूसरी तरीके से समझा सकती हूँ, लेकिन which is, uh, what is given in NCERT मैं उसको ही समझाऊंगी। एक ह्यूज एक्सप्लोजन हुआ जिसकी वजह से क्या हुआ, Universe एक्सपेंडेड हुआ, ठीक है ना, Universe एक्सपेंडेड हुआ। मैं सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता दूं। और फिर क्या हुआ, धीरे धीरे जो टेम्परेचर कम हुआ, ठीक है ना, टेम्परेचर कम हुआ तो हाइड्रोजन एंड हीलियम गैसेस जो है वो फॉर्म हुई, ठीक है ना, हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस फॉर्म हुई। अब इसके बाद ये गैसेस क्या हुई, कंडेंस हुई under the gravitation, condense under gravitation, gravitation के वजह से ये गैसेस क्या हुई, कंडेंस हुई। और जब ये गैसेस कंडेंस हुई तो गैलेक्सीज बनाई, क्या बनाई, गैलेक्सीज का फॉर्मेशन हुआ। जब गैले आपको पता है कि हमारी जो गैलेक्सी है, हमारी जो गैलेक्सी है अर्थ जिसमें है उसको हम क्या कहते हैं, मिल्की वे। क्या कहते हैं, मिल्की वे गैलेक्सी में क्या प्रेजेंट है हमारा अर्थ। तो हमारे जो अर्थ की ओरिजिन है, ठीक है ना, हमारी जो अर्थ की ओरिजिन है वो 4.5 बिलियन, हमारी जो अर्थ है ना वो क्या है, 4.5 बिलियन ईयर ओल्ड है, ठीक है ना, बिलियन ईयर ओल्ड है अर्थ हमारी, या बिलियन ईयर एगो कह सकते हैं आप इसको। Universe 20 बिलियन, अर्थ, यहाँ तक चीज़ समझ में आ चुकी है, कोई कंफ्यूजन? अब इसको मैं थोड़ा सा आगे लेके जा रही हूँ, आप इसको समझने की कोशिश करना, ठीक है। अब क्या हुआ कि जब अर्थ, जो अर्थ है वहाँ पे जो प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर था, वहाँ पे primitive atmosphere, there is no atmosphere, वहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं था, देयर वाज नो एटमॉस्फेयर। लेकिन जो प्रिमिटिव अर्थ था, I I can say primitive earth, ठीक है ना, वहाँ पे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल तो नहीं थे, लेकिन वहाँ पे कुछ गैसेस प्रेजेंट थी। वो गैसेस कैसे आए उसके बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए प्रिमिटिव अर्थ पे वाटर वेपर था, ठीक है, इसके अलावा मीथेन थे, इसके अलावा अमोनिया थे और इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड थे। अब ये एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है बच्चों, प्रिमिटिव अर्थ पे कौन कौन से गैसेस थे और ये कहाँ से आए, कहाँ से आए, मोल्टन मास से, जो वॉल्केनिक एरप्शन थे या जो मोल्ट जो मोल्टन मास थे वहाँ से गैसेस प्रोड्यूस होती थी।
ठीक है। जब ये गैसेस वहाँ से प्रोड्यूस हुई तो इसमें से अमोनिया, ठीक है ना, ऑक्सीजन एटम से, मीथेन ऑक्सीजन एटम से, इसने क्या करा, देखिए वाटर वेपर के फॉर्म में था, वाटर वेपर के फॉर्म में था, ठीक है ना, तो इसने ऑक्सीजन से रिएक्ट करके वाटर मॉलिक्यूल बना लिया, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल बना लिया। इसके बाद अब क्या हुआ, अब ये जो वाटर मॉलिक्यूल है ना, due to rainfall, due to rainfall ये कहाँ, अभी ये कहाँ थे, ये एटमॉस्फेयर में सब प्रेजेंट है। ड्यू टू रेनफॉल अब आगे अर्थ पे, ठीक है, ये सब एटमॉस्फेयर में थे, ये ऊपर थे, और रेनफॉल की वजह से कहाँ पे आ गए, अर्थ पे आ गए। लेकिन उस टाइम की जो अर्थ थी वहाँ पे बड़ी बड़ी दरारें थी, ठीक है, बड़े बड़े गड्ढे थे। ओके, मेरी बात को समझने की कोशिश करना है आपको। बड़ी बड़ी क्रिवाइसेस थी, या हम कह सकते हैं बड़े बड़े जो है वो वहाँ पे गड्ढे थे। तो जब ये वाटर रेनफॉल के फॉर्म में नीचे आया तो वही जो है ना वो क्या बना लिया, ओशियंस बना लिया। तो इसकी वजह से ये ड्यू टू रेनफॉल कहाँ आ गया, ऑन अर्थ, अर्थ पे आ गया। और अब यहाँ पे क्या हुआ, ओशियंस का फॉर्मेशन हो गया, ओशियन फॉर्म्ड, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे ओशियन बने। तो ओशियन में, और जो फर्स्ट लाइफ है, फर्स्ट लाइफ है वो कहाँ हुआ, ओशियन में बना। लेकिन हम ये देखेंगे कि ओशियन में फर्स्ट लाइफ, आप बस यहाँ लिख देना कि ओश, लेकिन एक चीज़ आप याद रखना कि ये जो ओशियन का जो वाटर था, क्योंकि टेम्परेचर उस टाइम काफ़ी ज़्यादा था, तो ओशियन का वाटर क्या था, वो खौल रहा था, बॉइलिंग वाटर था, ठीक है। तो यहाँ पे वाटर कैसा था, वाटर बॉयल कर रहा था। इसको, इसको, अ, हेल्डेन एक साइंटिस्ट थे, हेल्डेन, इन्होंने कहा हॉट डाइल्यूट सूप, ठीक है ना। कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि क्योंकि भाई देखिए ये वाटर काफ़ी खौल रहा था और इसके अंदर कुछ inorganic organic matter, inorganic material present थे, तो जिसको इन्होंने बोला कि ये क्या है, हॉट डाइल्यूट सूप है, ठीक है ना। तो अब एक चीज़ यहाँ तक चीज़ समझ में आ गई। और फर्स्ट लाइफ, जो फर्स्ट लाइफ थी इसी ओशियन में आई, फर्स्ट लाइफ की जो ओरिजिन हुई इसी ओशियन में आई। तो अब यहाँ पे हमने ये ध्यान देना है कि जो फर्स्ट लाइफ की ओरिजिन हुई है वो कब हुई थी। तो आपको याद रखना है कि अर्थ के बनने के 500 मिलियन ईयर्स बाद में अर्थ जो फर्स्ट लाइफ की ओरिजिन हुई। तो अब मुझे एक बात बताओ कि अर्थ के बनने के 5 मिलियन ईयर बाद अगर हम बात करें तो four million, four billion years ago we can say इसकी ओरिजिन कब हुई थी, फर्स्ट लाइफ की ओरिजिन हुई थी 4 बिलियन ईयर एगो।
ठीक है ना। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो फर्स्ट जो लाइफ थी फोर बिलियन ईयर अगो ही थी, क्योंकि अर्थ जब बनी ना, अर्थ के बनने के 500 मिलियन ईयर बाद, मिलियन ईयर बाद, तो अर्थ 4.5 बिलियन ईयर अगो था, उसके 500 मिलियन ईयर बाद जो है वो फर्स्ट लाइफ बना, तो वो कब बना, 4 बिलियन ईयर अगो। यहाँ तक चीज़ समझ में आ गई। अब देखिए how the first life came, किस तरीके से जो है ओरिजिन हुई लाइफ की। तो हम लोग origin of earth यहाँ तो पढ़ लिए, origin of earth कैसे हुआ, Universe की ओरिजिन कैसे हुई। अब हम देखेंगे कि लाइफ की ओरिजिन कैसे हुई। तो अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसको बना सकते हैं, ठीक है। ओके गुड, यहाँ तक चीज़ समझ में आ गई। अब हम लोग देखेंगे कि भाई देखिए जो फर्स्ट लाइफ है वो कैसे है। तो origin of life के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। आपको ईयर सारे याद रखने हैं, Universe, अर्थ, फर्स्ट लाइफ, ठीक है ना, ये सब आपको ईयर एकदम अच्छे से याद रखना है। तो मैं, हम देखते हैं origin of life. Origin of life को लेके काफ़ी सारी थ्योरीज दी गई है ना। जैसे आप पढ़ते हो theory of special creation, theory of biogenesis, abiogenesis, cosmozoic theory, chemical evolution. तो उसमें हम लोग देखेंगे, पहली थी थ्योरी, थियरी ऑफ, ठीक है ना, ए बायोजेनेसिस। मैं ज़्यादा नहीं बता रही हूँ, हालांकि आपके एनसीईआरटी में एक एक पॉइंट दिया हुआ है, कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को दे दिया है, तो आपको उतना ही याद रखना है। ए बायोजेनेसिस का मतलब स्पॉन्टेनियस जनरेशन, इसी को हम क्या कहते हैं, स्पॉन्टेनियस जनरेशन। याद रखना, स्पॉन्टेनियस जनरेशन का मतलब ये है, ध्यान से समझना, कि जो लाइफ की ओरिजिन हुई है वो नॉन लिविंग से हुई। लाइफ की ओरिजिन किससे हुई है, मतलब लिविंग की ओरिजिन नॉन लिविंग से हुई है, नॉन लिविंग से हुई है, ठीक है ना, नॉन लिविंग से लाइफ की ओरिजिन हुई है। तो इन्होंने स्पॉन्टेनियस, जैसे आपने कभी नाम सुना होगा, इसके जो सपोर्टर्स थे, किन किन ने इसको सपोर्ट किया, वो थे वॉन हेलमॉन्ट, ठीक है ना, वॉन हेलमॉन्ट, बहुत सारे साइंटिस्ट थे। और इसके अलावा एक अरस्तु थे, अरस्तु भी इसको सपोर्ट करते थे, ठीक है ना। वॉन हेलमॉन्ट के बारे में आपने सुना होगा कि उन्होंने कहा कि पसीने की से भीगी जो भीगी कमीज़ को अगर वो उसके साथ स्ट्रा या गेहूं की बाली के साथ रखते हैं तो उसमें ट्वेंटी वन डेज़ के अंदर उसमें चूहे पैदा हो जाते हैं। किसी ने कहा नील नदी के कीचड़ से फला फला, मतलब बहुत सारी चीज़ें, बेवकूफ़ी भरी चीज़ें। तो इन लोगों ने क्या कहा कि भाई देखो, थियरी ऑफ ए बायोजेनेसिस का मतलब लाइफ की ए बायोजेनेसिस मतलब लाइफ की ओरिजिन नॉन लिविंग से हुई है, इसको स्पॉन्टेनियस जनरेशन भी कहते हैं। चलिए, इसके क्रिटिसाइजर जो थे, इसके आलो, आलोचक जिन्होंने थियरी ऑफ बायोजेनेसिस दिया, थियरी ऑफ बायोजेनेसिस अगर हम कह दें कि थियरी ऑफ बायोजेनेसिस के सपोर्टर और थियरी ऑफ ए बायोजेनेसिस के क्रिटिसाइजर, तो ये कई साइंटिस्ट थे। जैसे आपने नाम सुना होगा फ्रांसिस्को रेड्डी, ठीक है, फ्रांसिस्को रेड्डी थे, ठीक है। इसके अलावा लुइस पाश्चर थे, ठीक है ना। और इसके अलावा एक और साइंटिस्ट थे, मुझे जस्ट नाम नहीं याद आ रहा है, हाँ लेजरो स्प्लेंजिनी थे, ठीक है ना, लेजरो स्प्लेंजिनी थे, लेजरो स्प्लेंजिनी, स्प्लेंजिनी, ठीक है, स्प्लेंजिनी या स्प्लेंजिनी कुछ ऐसे ही होगा। इन लोगों ने देखिए, आपने देखा होगा कि इन लोगों ने जो है, जैसे लुइस पाश्चर ने स्वान नेक एक्सपेरिमेंट किया था। स्वान नेक एक्सपेरिमेंट का मतलब ये होता है कि इन्होंने क्या लिया कि एक स्वान नेक टाइप का एक जार ले लिया, ठीक है ना, और इसके बाद इन्होंने कहा कि यहाँ पे कुछ मीट वगैरह, ईस्ट वगैरह के जो है सोल्यूशन यहाँ पे डाल दिए, और इसके बाद इन्होंने देखा कि यहाँ पे चलो स्वान नेक का मतलब यहाँ से एयर पास नहीं हो रही है, ठीक है। फिर इन्होंने देखा कि यहाँ पे कुछ नहीं, यहाँ पे जब तक ये स्वान नेक है एयर पास नहीं हो रही तो वो फ्रेश पड़ा हुआ है, लेकिन जैसे इन्होंने इस नेक को तोड़ डाला तो अब देखा यहाँ से एयर पास हो रही है, तो एयर पास होने की वजह से यहाँ पे कुछ देर में मक्खियाँ और ये सब सारी चीज़ें जो है जनरेट हो जाती हैं, वहाँ पे पैदा हो जाती हैं। तो इन्होंने कहा कि भाई देखिए, जो जो कह कहते हैं कि जो ये थियरी ऑफ बायोजेनेसिस का मतलब है कि जो एयर है, ठीक है ना, एयर है वो कुछ स्पोर लेके आता है, उसी एयर की वजह से यहाँ पे जो है एयर में कुछ लिविंग स्पोर प्रेजेंट होते हैं, उसकी वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है, वी कैन से कि लाइफ की ओरिजिन हो रही है। तो थियरी ऑफ बायोजेनेसिस को इन्होंने दिया था। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होगी। अब कुछ साइंटिस्ट थे जिन्होंने दिया theory of special creation, theory of special creation. इन्होंने स्पेशल क्रिएशन वाले लोगों ने कहा कि भाई देखो, थियरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन एक फादर सुरेश थे, सुरेश उन्होंने दिया था। इन्होंने बताया कि सब कुछ ऐसे ही बना दिया गया है, ठीक है ना, जो भी चीज़ें आज हमें दिख रही हैं वो काफ़ी पहले से प्रेजेंट हैं। तब तो ये तो एकदम बेवकूफ़ी भरी बात है, क्योंकि इसको डार्विन ने इसको क्रिटिसाइज़ किया था कि डार्विन ने कहा था भाई एवरीथिंग जो है आज वो evolution के की वजह से है। तो स्पेशल क्रिएशन बस यही कहता है कि देखो, इन्होंने ये भी कहा कि जो अर्थ है वो चार हज़ार साल पुरानी है, अर्थ की जो उम्र है वो चार हज़ार साल पुरानी है, फोर थाउजेंड ईयर, ठीक है। और सारी चीज़ें जो बनी हुई है आज, पेड़ पौधे पशु पक्षी जो कुछ भी दिख रहे हैं वो एज इट इज़ थे जब से बने हुए हैं, आज वैसे ही हैं, उनमें कोई evolution नहीं हुआ। तो ये स्पेशल क्रिएशन की बात होगी, ठीक है। कुछ साइंटिस्ट थे, उनका मानना था, जैसे ग्रीक थिंकर थे, ठीक है ना, वो पैंस्पर्मिया थियरी, कॉस्मोजोइक थियरी थे, कॉस्मोजोइक थियरी दिया, कॉस्मोजोइक थियरी या इसी को पैंस्पर्मिया कहते हैं, ठीक है ना, पैंस्पर्मिया। इन्होंने ये जो ये किसने दिया था, ग्रीक थिंकर थे, ठीक है ना, ग्रीक थिंकर थे। उन लोगों ने ये कहा कि जो लाइफ है ना वो किसी दूसरे प्लेनेट से आई है, ठीक है ना। जो लाइफ है वो किसी दूसरे प्लेनेट से आई है इन फॉर्म ऑफ स्पोर। तो इनका एक अलग हिसाब किताब था कि लाइफ की जो ओरिजिन है वो किसी दूसरे ग्रह से आई है in form of sperm, sorry spore. यहाँ तक चीज़ समझ में आ गई। अब चलो इन लोगों ने सारे जि-, जितनी चीज़ें इन्होंने बताया, चलो ठीक है, सब कुछ मान गए, ये वो फलाना फलाना जो भी था, लेकिन अभी भी एक सवाल था कि भाई जो फर्स्ट लाइफ है कहीं भी बनी होगी, लेकिन जो फर्स्ट लाइफ, किसी ने कहा कि लाइफ से ही लाइफ बनी है, लेकिन how the first life arise, how the first life arose we can say, ठीक है। तो सवाल ये है कि चलो ठीक है, सबके अपने अपने हिसाब किताब है, लेकिन आ, वो वाला सवाल हो गया ना कि पहले मुर्गी बना कि अंडा बना, ये वाला जो सवाल होता है सेम वैसे ही सवाल है कि how the first life arose, पहला लाइफ कैसे बना। तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ हाउ फर्स्ट लाइफ एराइज, ठीक है। इसके लिए सबसे अच्छा मॉडर्न थियरी दिया, मॉडर्न थियरी, और मॉडर्न थियरी या फिर इसी को कहते हैं केमिकल evolution. क्या कहते हैं? Chemical evolution. That is a most accepted model, that is most accepted model. इसको दिया था ओपेरिन एंड हेल्डेन ने, ओपेरिन एंड हेल्डेन, ठीक है ना, Oparin and Haldane. Are you getting my points? एकदम अच्छे से समझना इस बात को। इन्होंने बताया कि चलो देखो, इन लोगों ने क्या कहा कि जो फर्स्ट लाइफ है, ठीक है ना, वो किससे आई है, वो ऑर्गेनिक कंपाउंड से आई है। किससे आई है? ऑर्गेनिक कंपाउंड से। क्योंकि हेल्डन ने कहा कि चलो हमें ये चीज़ समझ में आती है कि जैसे जैसे अर्थ बना, अर्थ पे कैसे कैसे आ, कैसे कैसे ओशियन बना, ठीक है ना, और ओशियन में जो हॉट डाइल्यूट सूप कहा उन्होंने, हॉट डाइल्यूट सूप, वो क्या है, उसमें उन्होंने कहा कि जो इनऑर्गेनिक मैटर है ना, मतलब ओशियन के अंदर जो इनऑर्गेनिक मैटर थे लाइक अमोनिया, मीथेन, what, हाइड्रोजन, ये सारी चीज़ें थी, वही वो इनऑर्गेनिक मटेरियल हैं, और वो इनऑर्गेनिक मटेरियल मिलके ऑर्गेनिक मटेरियल बनाते हैं, और उसी ऑर्गेनिक मटेरियल से फर्स्ट लाइफ बनी है। तो इन्होंने क्या बताया कि फर्स्ट लाइफ किससे बनी है? ऑर्गेनिक मटेरियल। ऑर्गेनिक मटेरियल क्या है? ऑर्गेनिक मटेरियल लाइक आरएनए और प्रोटीन से। अब हम देखेंगे आरएनए और प्रोटीन कैसे बनेंगे। आरएनए और प्रोटीन से फर्स्ट लाइफ बनी है, फर्स्ट लाइफ बनी है। और ये जो ऑर्गेनिक मटेरियल है ये किससे बने हैं भाई? ये बने हैं आपके इनऑर्गेनिक मटेरियल से। किससे बने हैं? इनऑर्गेनिक मटेरियल। तो इन्होंने बताया कि देखिए जो ऑर्गेनिक मटेरियल है ना, वो उन्होंने ही फर्स्ट लाइफ बनाई है।
तो ये कुछ हद तक एक्सेप्ट करने वाली बात थी कि हाँ चलो इन लोगों ने ऐसा कुछ आ, बहुत ये उड़ा के तो नहीं बोला ना कि हाँ चूहे से जो है वो लाइफ बन गई, ये क्या कहते हैं कि बहुत सारे लोगों ने कहा कि लाइफ किसी दूसरे प्लानट से आई है। तो इनका थोड़ा सा आज हम लोग भी ये एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ ऐसे ही लाइफ बनी होगी, ठीक है ना। क्योंकि अब देखिए, और इन्हीं को, इनके इस मॉडर्न थियरी को एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया था। एक्सपेरिमेंटली प्रूव किसने, आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है, एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया था स्टेनले एंड स्टेनले मिलर ने, ठीक है ना, स्टेनले मिलर। ये मॉडर्न थियरी शायद 1953 में दिया गया था, आई थिंक सो। और स्टेनले मिलर ने, सॉरी स्टेनले मिलर ने, नहीं, स्टेनले मिलर ने इसको 1953 में प्रूव किया था। 1953 में इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया। कैसे प्रूव किया, कैसे प्रूव किया, अब हम लोग देखते हैं। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट का नाम है स्टिमुलेशन एक्सपेरिमेंट। क्या नाम है? स्टिमुलेशन एक्सपेरिमेंट। तो मैं लिखते जा रही हूँ आप, स्टिमुलेशन एक्सपेरिमेंट। तो यहाँ पे जो है क्या था, स्टिमुलेशन एक्सपेरिमेंट। देखिए मुझे अगर लिखना नहीं होता, मेरे पास ऐसी व्यवस्था नहीं है कि मैं जो है मेरे पास ऐसा क्या कहते हैं स्लाइड वाइड बनाने का और वैसा कुछ डिजिटल बोर्ड नहीं है, नहीं तो मैं ये सारे चैप्टर बड़े आसानी से ख़त्म कर देती। तो मुझे लिखना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा लेट हो जाता है चैप्टर, मतलब ज़्यादा टाइम लग जाता है चैप्टर का वीडियो बनाने में। अगर ये स्लाइड मैंने पहले से बना बनाई होती, आ, मेरे पास डिजिटल बोर्ड होता, तो ये सारी चीज़ें जो है ना, अब बस ये तो आ, कुछ मिनटों का काम था, ठीक है ना। लेकिन अभी कोई दिक्कत नहीं है। आ, मैं मानती हूँ कि बोर्ड टीचिंग इज़ बेस्ट, ठीक है। तो देखिए इन्होंने, मैं इनके इनके एक्सपेरिमेंट के ऊपर आती हूँ। इनका एक्सपेरिमेंट था स्टिमुलेशन एक्सपेरिमेंट। कुछ एपरेटस यूज़ किया था, उसका नाम था स्पार्क डिस्चार्ज एपरेटस, ठीक है। मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पे स्पार्क डिस्चार्ज एपरेटस, ठीक है ना, स्पार्क डिस्चार्ज एपरेटस। और लगभग 18 से 18 डेज़ का इनका एक्सपेरिमेंट था। कुछ नहीं किया इन्होंने, क्या किया देखो, जो प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर का जो माहौल था, जैसा मानते हैं कि प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन नहीं थी, अमोनिया था, मीथेन था, मोल्टेन मास से सब निकल रहे थे ना, अमोनिया था, मीथेन था, वाटर वेपर था, लेकिन जो है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल नहीं था। तो इन्होंने और टेम्परेचर काफ़ी हाई हाई था, सब कुछ इन्होंने एक लैब में क्रिएट किया, ठीक है ना। इन्होंने क्या किया देखिए, इन्होंने एक यहाँ पे ये वी कैन से कि जो भी ट्यूब जार वगैरह हो, उसमें इन्होंने बॉइलिंग वाटर रख दिया, जिससे वाटर वेपर जनरेट होगा। इसको यहाँ से इन्होंने, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, this is the boiling water, बॉइलिंग वाटर, और फिर यहाँ से मैं इस तरीके से इन्होंने एक जो है आ, इन्होंने कहा कि ये जो यूट्यूब जैसा आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये सपोज करो कि ओशियन है। क्या है, यूट्यूब को इन्होंने ओशियन से कंपेयर करा। अब ये जो बॉइलिंग वाटर है इसको ला दिया इन्होंने यहाँ पे कि यहाँ से वाटर वेपर आएगा, this is the water vapour, और यहाँ पे एक और ट्यूब लगा दिया इन्होंने, एक और जार रखा जो भी है, इसको आप ध्यान से समझना। और इनका ये सिंपल सा एक्सपेरिमेंट। और यहाँ पे क्या किया कि यहाँ पे इन्होंने मीथेन, अमोनिया और H2, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। देखिए प्रिमिटिव एटमॉस्फेरिक कंडीशन सबको जनरेट किया और यहाँ पे इलेक्ट्रोड लगा दिया। ये इलेक्ट्रोड है ताकि यहाँ पे जो है ना एटमॉस्फेरिक कंडीशन जनरेट हो, वहाँ पे काफ़ी क्लाउडिंग, थंडरिंग ये सब हुआ करता था प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर में। तो इन्होंने कहा चलो मैं यहाँ पे जो है इलेक्ट्रोड लगा देता हूँ। सिंपल जो है कि वो प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर की तरह यहाँ पे सारी कंडीशन जनरेट कर दिया और यहाँ पे यहाँ से वाटर वेपर आ ही रहा है, वाटर वेपर आ ही रहा। तो इन्होंने देखा क्या, स्टेनले मिलर ने क्या देखा कि कुछ दिन के बाद यहाँ पे, कुछ दिन के बाद यहाँ पे इनको ऑर्गेनिक कंपाउंड मिला। जैसा कि अभी हम लोगों ने केमिकल evolution में देखा था कि ऑर्गेनिक कंपाउंड मिला। ये ऑर्गेनिक कंपाउंड आरएनए थे, कुछ प्रोटीन नहीं, पहले इनको क्या मिला ऑर्गेनिक कंपाउंड में, पहले अमाइनो एसिड्स मिला, ठीक है ना, अमाइनो एसिड्स। सिमिलर लोगों ने एक्सपेरिमेंट वगैरह किया तो कुछ लोगों को यहाँ पे पिगमेंट्स मिले, ठीक है ना, कुछ लोगों को फैट्स भी मिले, ठीक है ना। तो इस तरीके से ढेर सारी चीज़ें मिलना शुरू हुई। Are you getting my points? एक सवाल जो यहाँ से आता है वो ये होता है कि इनका रेशियो क्या था, इनका रेशियो क्या था, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। आप बस इसको पढ़ने के लिए ऐसे पढ़ना कि देखिए जहाँ पे भी इवन नंबर है, H2 hydrogen में इवन नंबर है, मीथेन में इवन नंबर है, अमोनिया में ऑड नंबर है, तो आप इवन नंबर की जगह दो लिख देंगे और ऑड नंबर की जगह वन लिख देंगे, मतलब two is to one is to two, two is to one is to two इनका रेशियो था। तो ये प्रूव हो गया ना भाई, देखो इनऑर्गेनिक कंपाउंड से ही ऑर्गेनिक कंपाउंड बना है, प्रूव हो गया ये। अब ये जब प्रूव हो गया तो अब हम लोग, इन्होंने देखिए क्या क्या मिला इनको एक्चुअली, मतलब ओशियन में देखिए एटमॉस्फेयर में ये सब थे, ये सब आपस में कंबाइंड करके रेनफॉल के द्वारा जो ओशियन में आया तो ओशियन में क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड बन रहा है, ठीक है। ओशियन में ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें अमाइनो एसिड, शुगर्स, ठीक है, पिगमेंट और फैट, ये सब चीज़ें प्रेजेंट हैं।
Are you getting my points? ठीक है, अब किसी ने, अब हम इसके आगे की प्रोसेस देखते हैं, इसके आगे की प्रोसेस को हम लोग पढ़ेंगे। तो इसके आगे अब हम देखते हैं कि फर्स्ट नॉन सेलुलर इन्हीं, इन्हीं ऑर्गेनिक कंपाउंड से, क्या बोर्ड में यहाँ दिख रहा है, लेट मी चेक, हाँ इन्हीं और लेट मी एक मिनट, इन्हीं ऑर्गेनिक कंपाउंड से, इन्हीं ऑर्गेनिक कंपाउंड से, लाइक जो ऑर्गेनिक कंपाउंड थे, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड आगे चल के क्या बनाए, आरएनए, ठीक है, और प्रोटीन्स, ठीक है। यही are organic compound RNA proteins आगे चल के, इसको ध्यान से आपको समझना है, वंस सॉरी, हम्म, ठीक है, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या है, RNA, protein and polysaccharide, polysaccharide ये आपस में एग्रीगेट करके, ये आपस में एग्रीगेट, सब कुछ आपकी एनसीईआरटी का पॉइंट लिख रही हूँ मैं, ये आपस में एग्रीगेट हुए, ठीक है ना, और इन्होंने, इन्होंने फर्स्ट नॉन सेल्यूलर, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, सेल नहीं है ये, first non cellular form of life बनाया, फॉर्म ऑफ लाइफ, पहली non cellular form of life बनी जो आज के थ्री बिलियन ईयर्स अगो बनी थी, आज के थ्री बिलियन ईयर्स अगो बनी थी। ये कब बनी थी मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, थ्री बिलियन ईयर एगो। आपसे सवाल पूछा जा सकता है first non cellular form of life, और क्या है आप बताओ कि आपके दिमाग में कुछ आता है कि first non cellular form of life, कभी किसी किसी बुक में आपने कोएसरवेट्स का नाम सुना है कि मतलब आरएनए, प्रोटीन, पॉलीसेकेराइड ये सब एग्रीगेट करके first non cellular form of life बनाते हैं जिसमें सेल नहीं है, केवल मॉलिक्यूल्स हैं, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हैं, ठीक है ना, जिसको फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख दूँ कोएसरवेट, ठीक है ना, कोएसरवेट, माइक्रोस्फीयर, ये सब है। तो first non cellular form of life आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, that is the, that is the coacervate and microsphere, ठीक है। अब इन्होंने ही क्या करा, इन्होंने रिप्रोड्यूस करा, इन्होंने क्या करा, रिप्रोड्यूस करा। अब यही सब आप देखिए, first non cellular form of life ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इन्होंने रिप्रोड्यूस करा और रिप्रोड्यूस करने के बाद इन्होंने बताया, बनाया first cellular form of life, first cellular form of life, ठीक है। इनको प्रोटोबायोन्ट भी कहते हैं, लाइफ से पहले, प्रोटोबायोन्ट, लिविंग से पहले, बायोन्ट का मतलब लिविंग हो गया और प्रोटो का मतलब पहले, तो ये प्रोटोबायोन्ट है। अब ये biont, first cellular form of life approximately 2000 million year ago. अब ये, ये सवाल भी पूछा जाता है, first non cellular 3 billion year, universe, earth, ठीक है ना, फर्स्ट लाइफ, ओके।
तो उसके बाद यहाँ पे क्या है, first non cellular form of life, okay. फिर उसके बाद, अ, first cellular form of life, okay. तो first cellular form of life 2000 million year ago बना था और probably they were single celled. कैसे थे? सिंगल सेल्ड थे, ये सिंगल सेल्ड थे, कोई भी बना वो सिंगल सेल्ड था, ठीक है, सिंगल सेल थे। अब ये इन्होंने इसमें से कुछ क्या किए कि कुछ जैसे कुछ के पास, कुछ के पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट लाइक स्ट्रक्चर थे और उन्होंने ऑक्सीजन रिलीज किया, ठीक है ना। We can say some released oxygen, released oxygen. और जैसे कि जो ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस जैसा कुछ यहाँ पे सिस्टम हुआ और उसने ऑक्सीजन रिलीज किया। और इसमें ये क्या किए, ये क्या किए, ये आगे चल के मतलब सिंगल सेल से मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनाया, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म यहाँ से बने, ठीक है, क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स आपको नहीं लेके जाना है। तो कुछ सिंगल सेल थे और इन्होंने ऑक्सीजन रिलीज़ किया, लाइक जो पहले से प्रेजेंट वाटर था, वाटर को तोड़ के फोटोसिंथेसिस लाइक प्रोसेस यहाँ पे हुई और ऑक्सीजन रिलीज़ किया और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बना। अब हम यहाँ पे देखते हैं approximately five, um, five hundred million year ago invertebrates की ओरिजिन हुई, इनवर्टिब्रेट्स की ओरिजिन हुई। और फिर लगभग 350 मिलियन ईयर एगो जॉलेस, सब कुछ कहाँ हो रहा है, सब कुछ आपको याद रखना है, ये सब, आ, सब कुछ ये हो रहा है आपके वाटर में, सब कुछ अभी वाटर, अभी अर्थ पे सरफेस पे कुछ नहीं हो रहा, लैंड पे कुछ नहीं हो रहा है, सब कुछ वाटर में हो रहा है। तो 350 मिलियन ईयर एगो जॉलेस फिशेस बनी। 1981 के में साउथ अफ्रीका में एक फिश पकड़ी गई थी, उसका नाम था सिलेकैंथ। सिलेकैंथ, ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है, जो कि लोग सोचते थे कि ये फिश जो है ना एक्सटिंक्ट हो गई है, लेकिन ये वहाँ पे पकड़ी गई थी सॉरी 1938 में, 1938 में, 1938 में in South Africa fish coelacanth was caught, ठीक है ना, 350 मिलियन ईयर एगो। यहाँ तक बात समझ में आ गई, ओके। अब हम लोग देखते हैं कि इसके बाद क्या हुआ। ये जो फिश है ना, आ, इसके बाद, इसके बाद हम देखते हैं कि लगभग, लगभग इसको मैं नीचे लेके जा रही हूँ, लगभग टू फिफ्टी, थ्री ट्वेंटी, या मैं इसको यहाँ पे ऐसे कर दूँ, इसको इसके आगे मैं यहाँ पे ऐसे कर दे रही हूँ, हाँ, 320 मिलियन ईयर एगो प्लांट्स, and seaweeds origin हुए, ठीक है ना। ओरिजिन प्लांट पूछा जाता है सवाल कि प्लांट्स और सीवीड की ओरिजिन कब हुई थी, तो लगभग आपकी जो है ना 320 मिलियन ईयर हो। एंड ये सबसे पहले, अब यहाँ पे ये देखिए, ये सब कुछ, ये सब कुछ वाटर में हो रहा था, यहाँ सब कुछ वाटर में था, सब कुछ वाटर में हो रहा है। लेकिन जो फर्स्ट ऑर्गेनिज्म, मेरी बात को ध्यान से समझना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, first organism which invaded the land was the plants, ठीक है ना। तो फर्स्ट ऑर्गेनिज्म जो लैंड पे आए वो प्लांट थे, मतलब सबसे पहले प्लांट, और जब तक एनिमल लैंड पे पहुंचे तब तक प्लांट्स काफ़ी डोमिनेंट हो चुके थे। मेरी बात समझ में आ रही है? और इसके बाद हम ये देखेंगे कि यही फिश जो है ना, यही फिश जो है, इसमें से कुछ लोब फिन फिश जो थी, लोब फिन फिशेस, ये इवॉल्व हुई, ये इवॉल्व हुई आपके एम्फीबियंस में। किसमें? एम्फीबियंस में। ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कौन सी फिशेज एम्फीबियन में इवॉल्व हुई, लोब फिन फिशेस। अब एम्फीबियन आगे चल के आ, कुछ इनके क्या बनाते हैं, रेप्टाइल्स बनाते हैं, रेप्टाइल्स में इवॉल्व हो जाते हैं। रेप्टाइल्स के इनके कुछ, कुछ जो है ना डिसेंडेंट हमें रेप्टाइल में देखने को मिलते हैं, जैसे टार्टोइजेस, और इसके अलावा अगर हम बात करें टर्टल्स और टार्टोइजेस, ये सारी। अब ध्यान देना, अब आपको यहाँ पे क्या ध्यान देना है कि कुछ रेप्टाइल्स, ठीक है ना, ये रेप्टाइल कब डोमिनेंट थे? Approximately 200 million year ago reptile dominant थे। आज से 200 मिलियन ईयर एगो रेप्टाइल क्या थे, डोमिनेंट थे, ठीक है ना। अब इसमें से कुछ रेप्टाइल देखिए, कुछ रेप्टाइल जो है, जो एम्फीबियन थे, ये क्या थे, वाटर और लैंड दोनों, ये एम्फीबियन क्या थे, वाटर और लैंड दोनों पे रह सकते थे। जो रेप्टाइल थे वो आज से 200 मिलियन ईयर एगो आए और इनमें से कुछ वाटर में थे, ठीक है। इनटू वाटर की अगर हम बात करें, इनटू वाटर थ्री कितना, 200 मिलियन ईयर एगो, तो वाटर का एक एग्जाम्पल दिया हुआ है इक्थियोसॉर्स, इक्थियोसॉर्स, ठीक है ना, ये वाटर में थे। और कुछ लैंड पे थे, लैंड पे थे, और लैंड पे जो डोमिनेंट थे वो डायनासोर्स थे, डायनासोर्स। बात समझ में आ रही है? तो लेकिन अचानक से क्या हुआ, अचानक से हुआ 65, मैं यहाँ पे बना दे रही हूँ, डायनासोर से मैंने एरो लिया है, 65 मिलियन ईयर एगो डायनासोर्स जो थे ना, डायनासोर्स वो एक्सटिंक्ट हो गए। वो क्या हो गए, एक्सटिंक्ट हो गए। कुछ का मानना है कि क्लाइमेटिक चेंज की वजह से एक्सटिंक्ट हुए, कुछ का मानना है कि भाई ये बर्ड में जो है, ये बर्ड्स में इवॉल्व हो गए। क्या हो गए, बर्ड्स में इवॉल्व इनटू बर्ड। तो दो मतभेद हैं। पहला है कि कुछ का मानना है कि क्लाइमेटिक चेंज हुआ तो पूरी तरह से जो है वो एक्सटिंक्ट हो गए, कुछ का मानना है कि ये बर्ड में इवॉल्व हो गए, ठीक है। फिर अगर हम बात करें मैन की, तो मैन जो थे मैन की बात करें या मैमल्स की बात करें तो जो मैमल्स थे, फर्स्ट मैमल वर, जो फर्स्ट मैमल्स थे ना, वो श्रू लाइक थे, श्रू लाइक छछुंदर जैसे, ठीक है ना। पहले के जो मैमल थे वो श्रू लाइक थे। Okay, are you getting my points? अब आपको इतना पता होना चाहिए, श्री लाइक एंड वीवी पैरस थे। क्या थे? वीवी पैरस थे। देखिए एक और चीज़, डायनासोर सबसे टॉलेस्ट या सबसे टॉलेस्ट डायनासोर था जिसको हम लोग कहते हैं टायरेनोसोरस रेक्स। टायरेनोसोरस मैं यहाँ पे लिख दे रही हूँ, टायरेनोसोरस रेक्स, जिसकी ये अप्रॉक्सीमेटली सिक्स फीट लंबा था। कितना था? Six feet, sorry sorry twenty feets हम, मैं, ये कितना लंबा था? ट्वेंटी फीट्स थे, ठीक है। इसको आपको याद रखना है, टायरेनोसोरस ट्वेंटी फीट। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, हालांकि होता कुछ और है, लेकिन आपके एनसीईआरटी में यही दिया है तो आपको यही याद रखना है। ये सारा चार्ट आपको समझ में अब तो आ गया होगा कैसे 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 Universe पे अर्थ, फिर अर्थ पे लाइफ, ठीक है, लाइफ की के बाद कैसे इनऑर्गेनिक कंपाउंड, फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड, फिर first form of first non cellular form of life बना, ठीक है। यही ऑर्गेनिक कंपाउंड एग्रीगेट करके first non cellular form of life बनाए और फिर ये रिप्रोड्यूस करके first cellular form of life बनाए। इनवर्टिब्रेट 500, जॉलेस फिशेस 350, ठीक है ना। और इसके बाद जो प्लांट और seaweed 320 million year ago, low fin fishes जो हैं वो इवॉल्व हो गई एम्फीबियंस में। रेप्टाइल्स जब डोमिनेंट थे ना, एक पॉइंट मुझसे छूट गया है, जिस वक्त रेप्टाइल डोमिनेंट थे उस वक्त टेरिडोफाइट भी काफ़ी डोमिनेंट थे। लिख लेना अपनी बुक में, रेप्टाइल जिस वक्त डोमिनेंट थे उस वक्त टेरिडो, मतलब आपको ये याद होना चाहिए 200 मिलियन ईयर एगो टेरिडोफाइट भी काफ़ी डोमिनेंट थे, लेकिन टेरिडोफाइट जो है वो कोल फॉरेस्ट बना लिए, ठीक है ना, वो गिर गए और वो कोल फॉरेस्ट बना लिए, कोल डिपॉजिट बना लिए। उस एरा को कहते हैं कार्बोनीफेरस एरा। आपने कभी नाम सुना होगा कार्बोनीफेरस। कार्बोनीफेरस का मतलब यही है कि जो टेरिडोफाइट थे वो जो है पूरी तरह से गिर गए, जंगलों में गिर गए और जंगलों में जगह जगह क्या बन गया, पूरे कोयले की खदान बन गई, उसी को कहते हैं कार्बोनीफेर, कार्बन, कार्बोनीफेरस एरा। तो रेप्टाइल जब डोमिनेंट थे उसी वक्त जो है कौन डोमिनेंट थे, टेरिडोफाइट भी डोमिनेंट थे। ये ये चार्ट आपको बहुत ही हेल्प करने जा रहा है। यहाँ तक चीज़ समझ में आ चुकी है। बस अब हमें एकदम हमारे दिमाग में सेट हो गया कि भाई देखो कैसे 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 चीज़ें हुई हैं। अब हम लोग आ जाते हैं कि मैमल्स में भी मैमल्स के सक्सेसफुल evolution की जो स्टोरी है, ठीक है, उसमें हम मैन की स्टोरी को पढ़ते हैं, ठीक है। तो हम आप देख लेते हैं कि ह्यूमन बींग्स की जो ओरिजिन है या evolution of man को देख लेते हैं हम लोग, evolution of man. तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, evolution of man को देखेंगे।
तो देखिए, हालांकि मैं आप को मैं यहाँ पे मैं कुछ भी बाहर से नहीं पढ़ाना चाह रही हूँ कि आप इस वक्त कंफ्यूज हों, इसलिए जो कुछ भी एन सी ई आर टी में दिया हुआ है वही चीज़ें मैं यहाँ पे फॉलो करूँगी। तो मैंने जो एन सी ई आर टी में मैन का जो evolution का जो सीक्वेंस दिया हुआ है कि कौन कब थे, कैसे थे, किसके बाद कौन सा मैन आया, किसके बाद कौन सा जो है वी कैन से सीक्वेंस है, उसको मैं एन सी ई आर टी के उससे सीक्वेंस से ही बनाऊँगी। तो आप उसको समझ लेना। एन सी ई आर टी का जो सीक्वेंस है उसका मैंने एक कोड बनाया है, ठीक है ना, उस कोड को आपको याद रखना है। तो मैंने एक कोड ये बनाया है, डॉक्टर, ठीक है ना, आशु हैज़ इरेक्टेड नोज, ठीक है ना, याद रखना कुछ नहीं, doctor Ashu has erected nose and and को छोड़ दीजिए। अब मैं हिंदी में इसको बोल दे रही हूँ, कोमल, ठीक है, कोमल शेप। भाई कहने का मतलब डॉक्टर आशु के पास इरेक्टेड नोज है और उनका शेप काफ़ी कोमल है, ठीक है ना। इसको हम कैसे याद करेंगे, डॉक्टर से ड्रायोपिथेकस, ड्रायोपिथेकस, पिथेकस और रामापिथेकस। अब इनके बारे में हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो ड्रायोपिथेकस और रामापिथेकस थे ये अप्रॉक्सीमेटली 15 मिलियन ईयर एगो थे। यहाँ पे भी आपको ये याद रखना है, approximately 15 million year ago Dryopithecus और रामापिथेकस प्राइमेट्स थे। उसमें से जो ड्रायो, देखिए जो ड्रायोपिथेकस था वो मोर एप लाइक थे, वो ज़्यादा एप की तरह दिखते थे, जबकि जो रामापिथेकस थे वो मोर मैन लाइक थे, मोर मैन। राम से याद कर लेंगे तो भूलेंगे, राम मैन ही थे ना, ठीक है ना। तो रामापिथेकस मोर मैन लाइक थे और ये मोर एप लाइक थे। इनके, इनके फॉसिल्स आपको, इनके फॉसिल्स आपको इथोपिया, इथोपिया और तंजानिया में मिलता है। यहाँ से ये चीज़ आपको याद आ गई, ठीक है ना, इथोपिया और आंसू से। इसके बाद आंसू से आए आपके ऑस्ट्रेलोपिथेकस। कौन आए? ऑस्ट्रेलोपिथेकस। ये थे इन ग्रासलैंड ऑफ एफ जो है, अब ये आपको यहाँ पे ऐसे याद रखना है कि ये कहाँ पे आए, in grassland of East Africa, ठीक है ना, ग्रासलैंड ऑफ ईस्ट अफ्रीका, अफ्रीका के ग्रासलैंड में ये रहते थे। ऑब्वियसली ये फ्रूट खाते थे, ठीक है ना, फ्रूट खाते थे। इनकी हाइट फोर फीट थी। सब कुछ मैं एनसीईआरटी का ही सीक्वेंस फॉलो करना चाह रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। इनकी हाइट फोर फीट थी और ये स्टोन वेपन्स बनाते थे, ठीक है ना। इनके फॉसिल्स वगैरह से इनको पता चला कि ये स्टोन वेपन बनाते थे। अब हैच से, हैच से आपको याद रखना है होमो हैबिलिस आए। इसके बाद कौन आए? Homo habilis. Homo habilis, Homo habilis जो थे ना, देखिए इनको हैंडी, ऑस्ट्रेलोपिथेकस को हैंडी मैन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हैंडी मैन। हैंडी मैन का मतलब ये है, सॉरी हैंडी मैन इनको नहीं कहते, हैंडी मैन होमो हैबिलिस को कहते हैं, ठीक है ना। होमो हैबिलिस आए और इनके बारे में माना जाता है कि इनका जो क्रेनियल कैपेसिटी है 650 से लेके, हाँ ये याद रखना है आपको, ऑस्ट्रेलोपिथेकस 2 मिलियन ईयर एगो आए थे, ठीक है ना। ये ड्रायोपिथेकस और रामापिथेकस 15 मिलियन ईयर हो गए थे और ऑस्ट्रेलोपिथेकस 2 मिलियन ईयर हो गया था, ठीक है ना। होमो हैबिलिस की क्रेनियल कैपेसिटी दी हुई है, ये six fifty to eight hundred CC के आसपास इनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी। इनके फॉसिल्स आपको जावा में मिले, नाइनटीन एट्टी वन के आसपास इनके फॉसिल मिले इन जावा, ठीक है ना। यहाँ पे शायद दिया हुआ है फॉसिल सॉरी 1891 में, तो ईयर में काफ़ी कंफ्यूजन होता है मुझे। 1891 इन जावा में इनके फॉसिल मिले। और सबसे सबसे बड़ी बात यह है कि फर्स्ट होमिनिड लाइक थे ये, फर्स्ट होमिनिड लाइक प्राइमेट थे ये, होमिनिड लाइक मतलब ये थोड़ा सा इंसानों की तरह दिखने लग गए थे, फर्स्ट होमिनिड लाइक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और ये भी जो है ना फ्रूट ही खाते थे, फ्रूट अभी तक ये सब जो है ना ये फ्रूट खाने वाले थे। अब सबसे पहले थोड़ा सा इरेक्ट होके चलने वाले थे होमो इरेक्टस। अब आए यहाँ से होमो इरेक्टस आए, होमो इरेक्टस आए और इनकी क्रेनियल कैपेसिटी जो है 900 सीसी के आसपास थी और ये 1.5 मिलियन ईयर एगो आए। मेरी बात को एकदम अच्छे से चीज़ों को समझते चलना है। तो वो 15, ऑस्ट्रेलोपिथेकस 2 और होमो इरेक्टस 1.5 मिलियन ईयर एगो। और इसके बाद यहाँ पे आपको जो चीज़ें ध्यान में रखनी है, सबसे पहले ये मीट खाए, सबसे पहले मीट खाने वाले यही थे, ठीक है। और अब आते हैं निएंडरथल, ठीक है ना, निएंडरथल मानो, निएंडरथल, नोज से आप निएंडरथल, इनकी क्रेनियल कैपेसिटी 1400 सीसी के आसपास। तो आपसे पूछा जाता है ऐसे कौन से जो हैं वी कैन से आपके जो थे एंसेस्टर थे जिनकी क्रैनियल कैपेसिटी आज के मॉडर्न मैन के बराबर है, तो वो निएंडरथल। और इन ये कब इनकी ये आज से वन लाख से लेके फोर्टी थाउजेंड के ईयर्स बैक थे, ठीक ना। आज से ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वन लाख से लेके वन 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 लाख से लेके फोर्टी थाउजेंड ईयर बैक, आज से वन लाख से लेके फोर्टी थाउजेंड ईयर बैक थे, ओके। और इन ये कहाँ पे मिले थे आपको, ये यहाँ पे दिया नहीं है, हाँ चलिए। इनमें सबसे इम्पॉर्टेंट ये था कि इन्होंने सबसे पहले बरियल कस्टम, मतलब इनके शव को दफनाने, बरियल कस्टम का मतलब है ये शव को दफनाना शुरू कर दिया, बरियल कस्टम दफनाना, जलाना, ठीक है ना, कस्टम शुरू कर दिए थे। और इन्होंने अपने जो बॉडी है उसको ढकना शुरू कर दिया था, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके एनसीईआरटी में दो लाइन दिया हुआ है, burial custom and protect their body, and protect their body, protect their body. अब याद रखना है आपको, यहाँ तक चीज़ समझ में आ गई। Burial custom and burial custom किसने स्टार्ट किया था, निएंडरथल। कोमल से आते हैं क्रोमैग्नन और सेप से आ गए होमोसेपियंस। क्रोम कोमल से आते हैं क्रोमैग्नन और सेप से आ गए होमोसेपियन। तो देखिए क्रोमैग्नन क्या है, ये भी होमोसेपियंस फॉसिलिस हैं, इनको क्या कहते हैं, होमोसेपियंस फॉसिलिस, ठीक है ना। और ये है होमोसेपियंस सेपियंस, मॉडर्न मैन की अगर हम बात करें तो Homo sapiens sapiens, sapiens sapiens है, तो हम लोग होमोसेपियन, ये दोनों क्या है, होमोसेपियंस हैं, ये दोनों है होमोसेपियन। तो आपके एनसीईआरटी में ये दिया है, चलिए मैं इसको यहाँ से ऐसे, आपके एनसीईआरटी में ये दिया है कि होमोसेपियंस आइस एज के दौरान इनकी ओरिजिन हुई थी। और आइस एज, आइस एज मेरी बात को ध्यान देना, आज से 75 के से 10,000 के, मतलब पचहत्तर हज़ार से लेके दस हज़ार साल पहले आइस एज था, ठीक है। आइस एज का मतलब काफ़ी वहाँ क्लाइमेटिक चेंज की वजह से वहाँ पे काफ़ी जो थे आइस डिपोजिशन था, तो जिसको हम कहते हैं आइस एज। वहाँ पे <clears throat> मॉडर्न मैन या we can say Homo sapiens की ओरिजिन हुई, जिसमें से जो क्रोमैग्नन थे इनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी 1600 सीसी के आसपास, सबसे ज़्यादा क्रेनियल कैपेसिटी क्रोमैग्नन मैन की थी। और अगर आपसे कोई पूछे कि मैन के, मॉडर्न मैन के डायरेक्ट एंसेस्टर कौन थे, तो क्रोमैग्नन मैन थे। डायरेक्ट एंसेस्टर, एंसेस्टर कौन थे, क्रोमैग्नन। और इनमें क्या, ये केव ड्वेलर्स थे, ठीक है ना, केव ड्वेलर्स, गुफाओं में रहना शुरू कर दिए। और इसके अलावा ये आ, केव आर्टिंग किया करते थे, केव आर्टिंग, ठीक है ना, केव आर्टिंग। तो देखिए आइस एज और यहाँ पे आ, कुछ चीज़ें और दी हुई हैं कि इसी एज में जो केव आर्टिंग हुआ था, केव आर्टिंग, और एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर किसने शुरू किया होगा? एग्रीकल्चर मॉडर्न मैन ने, और केव आर्टिंग शुरू किया था इन्होंने, आ, किसने? क्रोमैग्नन ने। तो केव आर्टिंग आज से 18 के ईयर एगो और एग्रीकल्चर आज से दस हज़ार साल पहले, दस हज़ार साल पहले शुरू हुआ, ठीक है ना। ये अठारह हज़ार साल, हज़ार ईयर एगो, ठीक है। ये है पूरा का पूरा evolution of man. ये पूरा आपके एन सी ई आर टी में दिया हुआ है, जिसको आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। इसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं आएगी अगर आप इसे अच्छे से समझेंगे। मैं एक बार आपको और समझा दूँ, सारे ईयर बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Dryopithecus more ape like, Ramapithecus more man like, ठीक है ना, 15 मिलियन ईयर। और इनके जो आपको फॉसिल मिले थे वो थे इथोपिया और तंजानिया में। Australopithecus 2 million year ago, grassland of East Africa, fruit खाते थे, 4 फीट लंबे थे, स्टोन वेपन यूज़ करते थे, ठीक है ना। होमो हैबिलिस जो थे वो 650 से लेके, ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस का 650 से 800, और इनके फॉसिल जो है वो 1891 में मिले थे जावा में। फर्स्ट होमिनिड लाइक थे, ये भी फ्रूट खाते थे। होमो एरेक्टस 1.5 ये मीट खाते, सबसे पहले ये मीट खाना शुरू किए। निएंडरथल 1400 सीसी इनका क्रेनियल कैपेसिटी था और इतने 1 लाख से 40,000 ईयर एगो थे। बरियल कस्टम सबसे पहले इन्होंने शुरू किया, प्रोटेक्ट दियर बॉडी, अपने बॉडी को ढकना शुरू किया। क्रोमैग्नन मानव जो थे वो 1600 सबसे ज़्यादा क्रेनियल और ये डायरेक्ट एंसेस्टर हैं आज के मॉडर्न मैन के। और इन्होंने केव ड्वेलर और केव आर्टिंग, होमोसेपियंस, मतलब ये दोनों होमोसेपियंस की ओरिजिन आइस एज के दौरान हुई थी 75 के से 18,000 के ईयर्स एगो। और इसमें केव आर्टिंग 18,000 ईयर एगो हुआ था और एग्रीकल्चर की शुरुआत आज से 10,000 साल पहले हुई थी। So this is all about the evolution, this is all about the evolution we can say कि मतलब शुरू से लेके कैसे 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 बना। I think now this thing is absolutely clear to all of you. ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और सारे चीज़, सारी चीज़ों के आपको ईयर अगर याद रखेंगे, सीक्वेंस याद रखेंगे, you will be able to solve each and every compli-, complicated question जो कि आपके एनसीईआरटी से आने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग, अब हम लोग evolution को, आ, में जो एडिशनल पॉइंट दिए हुए हैं उसको हम लोग पढ़ लेंगे। तो, आ, मुझे पता है कि ये थोड़ा सा टाइम ले लिया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप इसे सही से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जो इसके जो बचे हुए टॉपिक हैं उसको पढ़ लेते हैं। उस बचे हुए टॉपिक में सबसे पहले, सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि evidences of evolution, evidences of evolution, evolution के कौन-कौन से एविडेंस हैं।
एविडेंस ऑफ evolution में आपको पता है कुछ जो है एनाटॉमिकल एविडेंस है, तो एनाटॉमिकल एविडेंस हम लोग पहले पढ़ लेते हैं। एनाटॉमिकल एविडेंस में हम लोगों को पढ़ने, भाई देखो कुछ ऐसे हैं homologous ऑर्गन, ठीक है ना, homologous ऑर्गन और analogous organ, homologous and analogous organs. So homologous और Analogous ऑर्गन को हम कैसे, देखिए homologous का मतलब क्या होता है, structure, origin same function different, origin same function different. तो आप यहाँ पे लिखेंगे ओरिजिन सेम होगी, ठीक है, फंक्शन डिफरेंट होगा, फंक्शन क्या होगा, डिफरेंट होगा। Analogous का क्या होगा, ओरिजिन डिफरेंट होगी, ओरिजिन डिफरेंट है और फंक्शन सेम है। जो आपके एनसीईआरटी में कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं मैं उनको कवर कर देती हूँ। तो देखिए एनसीईआरटी में पहला एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पे कि जो वर्टिब्रेट के फोर लिम्स हैं, वर्टिब्रेट्स फोर लिम्ब, हमारे जो वर्टिब्रेट में जितने भी वर्टिब्रेट हैं उनके फोर लिम्ब में बोन का अरेंजमेंट, ह्यूमरस, अल्ना, रेडियो, ठीक है ना, फेलेंजेस, जो कुछ भी हैं, carpals, metacarpals, everything is same, उनकी ओरिजिन क्या है, सेम है। तो वर्टिब्रेट में जैसे कि वेल, बैट, चीता, डब्ल्यूबीसी से याद रखेंगे, एंड, अ, आपके ये मैन की अगर हम बात करें, वेल, बैट, चीता, मैन, सबके फोर, फोर लिम्ब, क्योंकि ओरिजिन सेम है लेकिन सबके फंक्शन डिफरेंट है ना, सबके फंक्शन क्या है, डिफरेंट है। तो चलिए दूसरी चीज़ ये है, अ, वर्टिब्रेट ब्रेन, वर्टिब्रेट ब्रेन की अगर हम बात कर लें, इसके अलावा वर्टिब्रेट के हार्ट की बात कर लें, ठीक है, ये सब। और इसके अलावा देखिए thorn and tendril, thorn of bougainvillea, thorn of bougainvillea, ठीक है ना, and tendril of cucurbit, tendril of cucurbit. तो आप कुकरबिटा के जो टेंड्रिल हैं और बोगनविलिया के जो थॉर्न हैं, इनकी जो ओरिजिन है ना सब एक्सिलरी बड से हुई है, एक्सिलरी बड, एक्सिलरी बड से दोनों निकले हैं, लेकिन देखिए थॉर्न प्रोटेक्शन के लिए है और टेंड्रिल सपोर्ट के लिए है, तो फंक्शन डिफरेंट हो गया। इसी तरीके से, अ, एना देखिए जो homologous ऑर्गन है ये डाइवर्जेंट evolution शो करते हैं। क्या शो करते हैं, डाइवर्जेंट evolution शो करते हैं। डाइवर्जेंट evolution का मतलब समझ में आया बच्चों, डाइवर्ज होके, मतलब ओरिजिन तो सबकी क्या है, सेम है। ओके, बात समझ में आ रही है, मतलब सब एक ही जगह से, सब एक फंक्शन सबके अलग अलग हैं लेकिन ओरिजिन सबकी एक है, मतलब एकदम डाइवर्ज हो गया है। बात समझ में आ रही है। ये कन्वर्जेंट evolution, एसी से याद रख लेंगे आप, ये कन्वर्जेंट evolution शो करते हैं, एसी से याद रख लेंगे आप। ओरिजिन डिफरेंट है। जैसे इसका बेस्ट एग्जांपल आपको कैसे बताऊं मैं, जैसे आपका ये हो गया, अ, tuber, tuber of sweet potato, ठीक है, एंड पोटैटो। अब हम देखेंगे ट्यूबर, ये इनका काम क्या है, स्टोरेज। ये दोनों क्या करते हैं, स्टोरेज का ही काम करते हैं, फूड को स्टोर, स्टार्च को स्टोर करने का काम करते हैं। लेकिन जो पोटैटो है वो स्टेम मॉडिफिकेशन, पोटैटो का स्टेम आप पोस्ट से याद रखेंगे, post, post potato stem, post से याद रख लेंगे। और ये रूट, मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता होगा, दोनों एस एस तो कैसे बनाएं, तो आप पोस्ट से याद रखेंगे पोटैटो स्टेम मॉडिफिकेशन और स्वीट पोटैटो रूट मॉडिफिकेशन है, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पे और एग्जाम्पल देख सकते हैं। एग्जाम्पल और क्या है, wing of butterfly and birds, wing of butterfly and bat, wing of butterflies and bats. क्योंकि देखिए बटरफ्लाई के जो विंग हैं वो भी उड़ने का काम करते हैं, बैट के विंग भी उड़ने का काम करते हैं, लेकिन इनमें जो इनकी ओरिजिन है वो डिफरेंट है। इस तरीके से eye of octopus and mammal, octopus and mammals दोनों देखने का काम करते हैं, लेकिन दोनों का काम विजन है, लेकिन यहाँ पर रेटिना का कुछ अरेंजमेंट जो होता है ना वो अलग होता है, रेटिना का स्ट्रक्चर अलग होता है, तो ओरिजिन डिफरेंट है। इसी तरीके से flipper of whale and penguin, flipper of penguin and dolphin, penguin and dolphin, दोनों के फंक्शन सेम है लेकिन ओरिजिन इनकी अलग अलग है। तो this is all about the evidences of evolution में एनाटॉमिकल एविडेंस। अब हम लोग देखिए, आपने शायद industrial Melanism का नाम सुना होगा। Industrial Melanism, industrial Melanism को कैसे समझाते हैं हम? Industrial melanism, industrial melanism, industrial melanism क्या शो करता है, इसको बहुत अच्छे से आपको समझना है। Industrial Melanism का मतलब मेलानिन पिगमेंट का रोल है यहाँ पे। Industrial Melanism इज, ये क्या है, दैट ये शो करता है evolution by natural selection, evolution by natural selection कि मतलब evolution कैसे natural selection से होता है ये शो करता है, ठीक है। और नेचुरल, कौन सा natural selection, directional natural selection, directional natural selection, directional natural, क्योंकि natural selection जब मैं आपको पढ़ाऊंगी तो वो तीन तरीके का होता है, directional, Disruptive और stabilizing, ठीक है ना। तो ये शो करता है directional natural selection. अब देखिए industrial Melanism क्या है, बहुत ध्यान से समझना है। यहाँ पे अगर मुझे आप दो मिनट वेट करेंगे तो मैं इसमें इंक भर लूँ, क्योंकि पता है ब्लैक से लिखने में उसे मिटाने में बहुत वक्त लगता है, इससे लिखते हैं ना तो तेज़ी से लिखा भी जाता है और जल्दी से मिट भी जाता है। तो मैं इसको थोड़ा सा, तो चलिए देखिए Industrial Melanism क्या शो करता है। इंग्लैंड में एक जगह थी, वहाँ पे जो भी साइंटिस्ट रहे हों, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, उन्होंने इंग्लैंड में हुआ था, ये याद रखना, इंग्लैंड में, ठीक है ना। तो इन्होंने क्या किया, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन, बिफोर इंडस्ट्री, जब इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले, इंडस्ट्रीज वगैरह जो डेवलप हुई उससे पहले अप्रॉक्सीमेटली एटीन फिफ्टीज़ के दौरान, और फिर आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन सेम जगह का नाइनटीन हंड्रेड, अ, नाइनटीन हंड्रेड थर्टी शायद दिया हुआ है, नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी, नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी, दो जगह, अ, दो इत, इतने जगह को इन्होंने कंपेयर करा, ठीक है ना। 1850 बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन है, दिस इज द बिफोर, और ये आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो इन्होंने देखा कि जो वहाँ पे एक मॉथ है बिस्टन, अ, उसका जीनस है बिस्टन, तो इन्होंने देखा कि यहाँ पे वाइट कलर के जो मॉथ है, वाइट विंग मॉथ काफ़ी ज़्यादा थे as compare dark wing, as compare dark wing. जबकि इन्होंने देखा कि आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन जो डार्क विंग मॉथ थे, डार्क विंग ज़्यादा हो गए as compare to white, as compare to white. क्या थे जो वाइट विंग थे, इनका नाम था बिस्टन बिटुलेरिया, बिस्टन बिटुलेरिया, और जो डार्क विंग थे उनका नाम था बिस्टन कार्बोनेरिया, कार्बोनेरिया, ठीक है ना। ये प्रोपोर्शन जस्ट उल्टा हो गया आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन। पहले वाइट वाले ज़्यादा थे और डार्क वाले कम थे, डार्क वाले ज़्यादा हो गए, वाइट वाले कम, मतलब कोई भी पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ, कोई भी पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ, ये दोनों प्रोपोर्शन क्या हो गया उनका उल्टा हो गया। तो इन्होंने क्या देखा, एक्चुअली, अ, रीज़न क्या था इसका, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन, अ, एटमॉस्फेयर में पोल्यूशन काफ़ी कम था, तो वहाँ पे जो पेड़ वगैरह थे उनके बार्क पे लाइकेन ग्रो करते थे, तो लाइकेन वाइट कलर का होता है, मेरी बात को ध्यान से समझना है, लाइकेन वाइट कलर का होता है, तो बार्क वगैरह पे लाइकेन थे, तो लाइकेन वाइट है तो वाइट वाला अपने आप को कैमोफ्लेज कर लेता था, प्रोटेक्ट कर लेता था उनके प्रेडेटर से, समझ में आ रहा है। तो वाइट वाले को प्रेडेटर खोज नहीं पाते थे, डार्क वाले को डार्क विंग जिनमें, अ, जो है डार्क जो विंग वाले थे वो क्या थे, अम, उनको जो उनके प्रेडेटर थे काफ़ी ईजिली, अ, कैप्चर कर लेते थे, इस वजह से डार्क वाले कम थे और वाइट वाले ज़्यादा थे। इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, बार्क पे शूट वगैरह से डिपॉजिट होने, डस्ट शूट या फिर वी कैन से ऐश वगैरह डिपॉजिट होने लगे, तो बार्क धीरे धीरे क्या पड़ने लगे, ब्लैक पड़ने लगे। और रीज़न ये भी था कि जो लाइकेन है that is the indicator, indicator of, uh, we can say air pollution, sulphur dioxide का इंडिकेटर है कि जब सल्फर डाइऑक्साइड काफ़ी ज़्यादा हुए तो लाइकेन जो है डिसअपियर हो गए। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो पोल्यूशन की वजह से लाइकेन डिसअपियर हो गए। जब लाइकेन डिसअपियर हुए तो बार्क भी धीरे धीरे काली हो गई, है कि नहीं, उस पर शूट वगैरह डिपॉजिट होने लग गए। तो जब शूट, ये वाला सूट, सूट मतलब जो आपके ये कोयले के जो धुआं वगैरह का जो पार्ट होता है उसको सूट कहते हैं, मतलब राख एक तरीके से। तो शूट डिपॉजिट होने लगे जिसकी वजह से बार्क काली पड़ गई। अब वहाँ पे बताओ ये वाइट वाले अपने आप को नहीं छुपा पाते थे, अब नेचर ने, नेचर ने डार्क वाले को सेलेक्ट कर लिया। नेचर ने डार्क वाले को, मतलब जो पीक है वो एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो गई, directional natural selection हुआ यहाँ पे, directional natural selection. तो this is the industrial melanism, ठीक है ना। आ, तो आपको ये समझना है कि भाई देखिए क्या ये जो natural selection है कोई we can say random process है, नहीं, ये एक सॉरी कोई वी कैन से डेटा, हम कह सकते हैं कि कोई सेलेक्टिव प्रोसेस नहीं है, ये एक रैंडम प्रोसेस है कि जो किसी चांस इवेंट पे डिपेंड करता है, ठीक है, किस टाइप का एटमॉस्फेयर है, किस टाइप का कंडीशन है, नेचर किसको सपोर्ट करेगी, कौन नेचर को सस्टेन कर सकता है। सो, इस एक एक पॉइंट आपके एनसीईआरटी में लिखा है, natural selection is stochastic process. Stochastic मतलब रैंडम, जो किस पे बेस होता है, चांस इवेंट पे, और चांस इवेंट मतलब जो भी इवेंट है वहाँ पे उस पे डिपेंड करेगा, और उसकी वजह से ऑर्गेनिज्म में चांस म्यूटेशन क्या हुआ, यहाँ पे म्यूटेशन ही तो हुआ ना, तो म्यूटेशन क्या हुआ उसकी वजह से जो है उस पर डिपेंड करता है natural selection. Are you getting my points? Similar कुछ एग्जांपल दिया है जैसे हर्बिसाइड, ठीक है ना, आपने देखा होगा कि हर्बिसाइड्स है, पेस्टिसाइड्स है, ठीक है, एंटीबायोटिक्स है, ड्रग्स है, एंटीबायोटिक्स है, ड्रग्स है। इसके आ, आपने देखा होगा कि कुछ सॉरी एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक यहाँ पे भी इसके प्रति भी आपके देखते हैं कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म काफ़ी रेजिस्टेंट हो जाते हैं। आप देखते हो, आपने कभी देखा होगा कि पहले डीडीटी था, ठीक है ना, डीडीटी था तो उस वो आ, या फिर हम कह सकते हैं कुछ ऐसे भी केमिकल हैं जिसके लिए आज के कुछ ऑर्गेनिज्म पूरी तरह रेजिस्टेंट हो चुके हैं, उन पे उनका इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये ये सब natural selection का एग्जाम्पल है, but this is the anthropogenic action, natural selection by anthropogenic action, natural selection by anthropogenic action. ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मतलब एंथ्रोपोजेनिक का मतलब human, human man made, man made, anthropogenic का मतलब होता है मैन मेड। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से शायद समझ में आ गई होंगी। एक घंटे हो चुका है, I will take twenty to thirty minutes और भी यहाँ पे लगेंगे, तो मैं इसको समझा देती हूँ। बात समझ में आ चुकी है industrial Melanism. चलिए अब हम लोग पढ़ लेते हैं यहाँ पे देखिए अब हम लोग देखते हैं ना कि evolution कैसे कैसे हुआ, ये तो चीज़ें हमने समझ में आ गई हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि जो साइंटिस्ट थे, क्या नाम था इनका, डार्विन, <clears throat> ठीक है ना। डार्विन ने क्या बताया था, डार्विन ने ये बताया था कि जो आपका आ, कुछ एक एक दो पॉइंट और है Adaptive radiation का, Adaptive radiation, ठीक है ना, Adaptive radiation, adaptive radiation क्या है, तो देखिए Adaptive radiation का मतलब ये होता है कि मतलब जैसे एकदम ध्यान से समझना है, डार्विन यहाँ पे इसके कुछ एग्जाम्पल मैं पहले बता दूं। इसके एग्जाम्पल हैं एक आपका आ, ये Darwin finches, Darwin finches, Darwin finches, इसके कुछ एग्जाम्पल। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल, ठीक है ना, marsupials and placental mammals, and placental mammals बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये कौन सा evolution शो करते हैं, stabilizing डाइवर्जेंट, ठीक है ना, वो आगे हम लोग बात करेंगे अभी। देखिए एक्चुअली क्या है, डार्विन फिंचेस क्या है, डार्विन फिंचेस एक बर्ड की स्पीसीज है, ठीक है ना। डार्विन गैलापागोस आइलैंड पे, गैलापागोस आइलैंड पे अपना जो भी है वो वहाँ पे डिस्कवरी वगैरह कर रहे थे, गैलापागोस आइलैंड, आइलैंड ठीक है ना, गैलापागोस आइलैंड। उन्होंने क्या देखा कि आइलैंड पे जगह जगह अप्रॉक्सीमेटली फोर्टीन टाइप्स की जो उन्होंने बर्ड देखा, फोर्टीन स्पीसीज ऑफ बर्ड देखा, fourteen different type of, different type of bird, जिसको उन्होंने डार्विन फिंचेस नाम पड़ा उनका। और सब सब में डिफरेंस किसमें, उनके बीक की जो वी कैन से ओरिएंटेशन है, उनका बीक का शेप एंड साइज है, उसमें डिफरेंट है। कोई किसी का बीक जो है मछली पकड़ने के लिए मॉडिफाई है, किसी का सीड खाने के लिए है, किसी का फ्रूट खाने के लिए है, किसी का कीड़े खाने के लिए है, ठीक है ना। सबका अलग अलग बीक में चेंजेस है, बीक उनकी चोंच, ठीक है ना। और उन्होंने क्या पाया कि ये सारे के सारे बर्ड्स एक original seed eating, original seed eating bird से बने हैं, सीड ईटिंग से। कोई फ्रूट खाने के लिए, कोई सीड खाने के लिए, कोई पत्ते खाने के लिए, कोई कीड़े खाने के लिए, कोई मछली पकड़ने के लिए, कोई आ, इस तरीके से मतलब ढेर सारे फोर्टीन डिफरेंट टाइप की स्पीसीज उन्हें देखने मिली। तो उन्हें देखा कि एक ये क्या शो कर रहा है, डाइवर्जेंट evolution शो कर रहा है, इसको हम डाइवर्जेंट evolution भी कहते हैं। डाइवर्जेंट evolution, ओरिजिन सेम है, फंक्शन सबका अलग है। डाइवर्जेंट evolution मतलब Analogous organ, origin सेम है, फंक्शन सबका डिफरेंट है। ओरिजिन एक ही से हुई है, फंक्शन सबके डिफरेंट हैं, Adaptive radiation का मतलब जैसे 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 अपने आप को एडाप्ट कर लेना, डिफरेंट डिफरेंट रेडिएट हो जाना। तो डार्विन फिंचेस थे, बहुत इंपॉर्टेंट आपको ये समझ में आना। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल और प्लेसेंटल मैमल की भी आपके बुक में जो है वो दिया हुआ है, तो वो चीज़ आपको वहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो मैं आपको बता दूँ। देखिए आपको क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है, आपको क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है कौन से प्लेसेंटल मैमल, कौन से प्लेसेंटल मैमल, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल, कौन से प्लेसेंटल मैमल और ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल लगभग एक जैसे हैं, उनके जो हैं एक ही जियोग्राफिकल एरिया में अलग-अलग पाए जाते हैं, इसको आपको याद रखना है। तो देखिए प्लेसेंटल मोल ऑस्ट्रेलियन मोल के बराबर है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपकी बुक में जो डेटा दिया हुआ है उसमें प्लेसेंटल मैमल का एग्जाम्पल कुछ ऐसा है जो बिल्कुल ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल, आप उसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। जैसे वहाँ पे दिया है प्लेसेंटल वुल्फ, ऑस्ट्रेलियन वुल्फ, ठीक है ना, इसी तरीके से प्लेसेंटल मोल, ऑस्ट्रेलियन मोल, ऐसे करके दिया हुआ है। लेकिन इसी तरीके से कुछ दिया है, जैसे प्लेसेंटल मैमल में आपको दिया है फ्लाइंग स्क्वेरल, तो उसके समकक्ष ऑस्ट्रेलियन मैमल में आपको दिया है फ्लाइंग फैलेंजर। तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा। तीन ऐसे पॉइंट हैं जो आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें से कौन जो है, जो प्लेसेंटल मैमल है वो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल के समकक्ष है। तो पहला आपको है लेमर, ठीक है ना, placent lemur is the placental mammal, वो ऑस्ट्रेलियन स्पॉटेड कस्कस, स्पॉटेड कस्कस के समकक्ष है, ठीक है ना, कस्कस। और यहाँ पे आ, दिया है इसका बॉ बॉब कैट, बॉब कैट यही है ना, एक मिनट लेट मी चेक, हाँ बॉब कैट है, तो इसका ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल में है टेस्मानियन टाइगर कैट। इसमें लेमर, सॉरी लेमर, हाँ स्पॉटेड कस्कस, और ant eater, ant eater, ant eater जो है वो इसके नम्बैट के समकक्ष है, नम्बैट, ये आपको याद रखना है। तो ये पैरेलल evolution कहलाता है। क्या कहलाता है? पैरेलल evolution, कि मतलब जो प्लेसेंटल मैमल है सेम उसमें जो लेमर है वो इसके बिल्कुल पैरेलल होगा, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल के स्पॉटेड कस्कस के पैरेलल। पैरेलल का मतलब ये है कि जो प्लेसेंटा, देखिए हम प्लेसेंटल मैमल जो हैं वो उनकी फीडिंग पैटर्न, उनका जियोग्राफिकल एरिया, उनका निश जैसा होगा बिल्कुल वैसा ही स्पॉटेड कस्कस का होगा। वो जो खाते हैं जैसे, मतलब बिल्कुल एक दूसरे के समकक्ष, इस टाइप के evolution को कहते हैं पैरेलल evolution. तो आप ये यहाँ से Adaptive radiation को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने evolution के बारे में क्या बताया कि evolution कैसे कैसे हुआ। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ से मैं बता दूँ कि कैसे पूछा जाता है, ठीक है। तो देखिए डार्विन ने क्या बताया, डार्विन ने बताया कि दो ही ऐसी चीज़ें हैं, दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो evolution के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। इन्होंने एक चीज़ तो बताया natural selection, कि भैया natural selection नहीं होगा तो evolution नहीं हो पाएगा। और दूसरा इन्होंने बताया branching descent. Branching descent, branching descent आप समझ रहे हैं, मतलब कोई एक ऑर्गेनिज्म है, इससे कोई नया ऑर्गेनिज्म बना, बी बना, सी बना, बी इवॉल्व हो गया किसी अलग ऑर्गेनिज्म में, डी इवॉल्व हुआ किसी अलग ऑर्गेनिज्म में, ई इवॉल्व हुआ किसी अलग ऑर्गेनिज्म, इस तरीके से ब्रांचिंग डिसेंट, मतलब जो डिसेंडेंट्स बन रहे हैं वो ब्रांचिंग का मतलब क्या है, एक दूसरे से बनते चले आ रहे हैं। तो ब्रांच, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डार्विन के टू की फैक्टर थे, evolution के टू की फैक्टर कौन है डार्विन का, तो that is the natural selection and branching descent. और डार्विन ने अपना एक्सपेरिमेंट अभी हमने आपको बताया कि गैलापोगैज, गैलापेगोज आइलैंड पे किया था। गैलापेगोज आइलैंड पे काफ़ी सालों तक अपना ये डिस्कवर करते रहे, ठीक है ना। और इन्होंने H M S Beagle use किया था, इनकी जो शिप का नाम था H M S Beagle, H M S Beagle इनकी शिप का नाम था। और आपको पता होगा एच एम एस का नाम है हे मैजेस्टिक शिप, हे मैजेस्टिक शिप, ठीक है ना। ये एक बार इंटरव्यू में मुझसे सवाल पूछा गया था, ठीक है ना। एच एम एस का फुल फॉर्म क्या होता है, हे मैजेस्टिक शिप। और कभी-कभी आपसे पूछा जाता है डार्विन के समकक्ष, डार्विन के समकक्ष आ, कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने सिमिलर टाइप के एक्सपेरिमेंट या ऑब्जर्वेशन किया, तो वो थे, वो थे Alfred Wallace. Alfred Wallace, Alfred Wallace ने आ, मलय आर्चिपेलागो पे काम किया था। मलय आर्चिपेलागो, आर्चिपेलागो का मतलब होता है group of, group of island, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल आपसे पूछा जाता है कि ऐसे कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने डार्विन को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट किया, डार्विन को काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया, तो वो थे थॉमस माल्थस। माल्थस एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने डार्विन को काफ़ी प्रभावित किया था। कैसे? क्योंकि इन्होंने पॉपुलेशन थियरी दिया। पॉपुलेशन थियरी, पॉपुलेशन थियरी ये कहती है कि अगर भैया जो ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म इंक्रीज जियोमेट्रिकली, ऑर्गेनिज्म तो जियोमेट्रिकली बढ़ते हैं, लेकिन फूड जो है ना, फूड इंक्रीज एरिथमेटिकली। अब आप यहाँ से देखिए कितनी बड़ी बात इन्होंने बोल दी, डार्विन के आंखें खोल दी थी इन्होंने।
क्योंकि डार्विन, देखिए इन्होंने कहा कि ऑर्गेनिज्म तो जियोमेट्रिकली ग्रो करते हैं, लेकिन फूड क्या क्या क्या, क्या होते हैं, एरिथमेटिकली ग्रो करते हैं। हमने आपको पॉपुलेशन पढ़ाया है, पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व। एक मैंने बताया था कि अगर फूड अनलिमिटेड है तो जे शेप्ड होगा, लेकिन फूड जो लिमिटेड है तो ये एक बार जे शेप होगा लेकिन फिर कांस्टेंट हो जाएगा। लॉजिस्टिक ग्रोथ के बारे में मैंने बताया था और एक्सपोनेंशियल। लेकिन यही है, यही जो है वो काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक है, सच्चाई यही है। क्योंकि क्योंकि ऑर्गेनिज्म तो ज्योमेट्रिकली ग्रो करते हैं लेकिन फूड एरिथमेटिकली ग्रो करता है। डार्विन की आंखें कैसे खुली इस बात से? इस वजह से कि डार्विन ने कहा था कि भाई ओवर रिप्रोडक्शन, मतलब कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है, कोई भी ऑर्गेनिज्म ओवर रिप्रोड्यूस कर सकता है, वो काफ़ी संख्या में काफ़ी ज़्यादा अपने स्पीसीज़ के नंबर को बढ़ा सकता है। तो डार्विन की बात तो काफ़ी सच्चाई थी कि अगर किसी को we can say unlimited resources दे दिया जाए तो वो ओवर, जैसे हाथी है तो वो एक साल दो साल में पूरा अर्थ भर देगा, ढेर सारे जो जितने भी हाथी हैं। एक बैक्टीरिया जो है वो पूरा रिप्रोड्यूस कर के पूरी की पूरी, मतलब वी कैन से कि पूरे अर्थ पे बैक्टीरिया बैक्टीरिया हो जाएंगे। लेकिन ऐसा क्यों नहीं होता है, ऐसा क्यों नहीं होता है, ये भी आप जानिए कि डार्विन ने ओवर रिप्रोडक्शन को प्रूव करने के लिए कई सारे बच्चे पैदा किए थे। मुझे ये नहीं पता एक ही शादी की थी उन्होंने या आ, कई सारी शादियां की थी, मैं इसके बारे में नहीं बता सकती हूँ, लेकिन उनके कई सारे बच्चे थे, कम से कम पंद्रह बीस बच्चे थे, ठीक है ना। ओवर रिप्रोडक्शन को ही प्रूव करने के लिए किया था उन्होंने। तो इनको बाद में समझ में अच्छा ऐसी बात है कि माल्थस ने ये बात कहा कि ऑर्गेनिज्म तो ज्योमेट्रिकली ग्रो करते हैं लेकिन फूड लिमिटेड होता है, फूड एरिथमेटिकली। तो पॉपुलेशन थ्योरी किसने दिया था? माल्थस ने दिया था। सब क्लियर, इससे ज़्यादा सवाल नहीं आएगा, ठीक है। और ये भी नहीं पूछा जाएगा कि डार्विन के बच्चे कितने थे, बीवी कितनी थी, ये सब नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए देखिए अब जो है हम लोग ये देख लेते हैं। अब देखिए अगर हम बात करें कि फॉर evolution, फॉर evolution डार्विन ने कहा देखिए भैया evolution जो है ना, evolution के लिए वेरिएशन काफ़ी ज़रूरी है। इन्होंने एक बात कही थी कि इन्होंने कहा कि evolution अगर डायरेक्ट evolution कराना है तो इसके लिए वेरिएशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है, वेरिएशन बहुत ज़रूरी। एक पॉइंट इन्होंने ये भी दिया था। एक साइंटिस्ट थे ह्यूगो डिब्रीज, तो देखिए एक साइंटिस्ट थे ह्यूगो डिब्रीज और एक साइंटिस्ट थे डार्विन। इन दोनों लोगों को मैं कंपेयर कर देती हूँ कि किन्हों किसने क्या क्या कहा था। ह्यूगो डिब्रीज ने अपना एक एक्सपेरिमेंट किया था इवनिंग प्रिमरोज पे, इवनिंग प्रिमरोज, इवनिंग प्रिमरोज, ठीक है ना, इसको हम लोग कहते हैं आ, इसको ऑइनिथेरा लेमार्कियाना, ऑइनिथेरा लेमार्कियाना। इन्होंने ह्यूगो डिब्रीज ने कहा for evolution mutation is responsible. चलिए इन्होंने कहा Mutation theory इन्होंने दिया, नहीं for evolution variation is responsible, variation काफ़ी ज़रूरी है। इन्होंने कहा नहीं म्यूटेशन काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। इन्होंने क्या कहा, mutation single step large process है, सिंगल स्टेप लार्ज प्रोसेस है, लार्ज प्रोसेस है, जिसको साल्टेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? साल्टेशन। इन्होंने कहा वेरिएशन काफ़ी स्मॉल वेरिएशन होता है, स्मॉल वेरिएशन ही म्यूटेशन करा दे, सॉरी evolution करा देता है, ठीक है। इन्होंने कहा भाई जो म्यूटेशन होता है ना वो रैंडम होता है और डायरेक्शनलेस होता है, डायरेक्शनलेस होता है। इन्होंने कहा नहीं नहीं, वेरिएशन directional होता है। वेरिएशन कैसा होता है? डायरेक्शन। सब समझ में आ रहा होगा आई थिंक आप लोगों को ये चीज़ें जो मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ वो आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि भाई मेरी मेहनत है ये, ठीक है। मैं चाहती हूँ कि आपको जो है आ, सब समझ में आ जाए, ठीक है। अब अब दूसरी चीज़ इन्होंने कहा कि म्यूटेशन म्यूटेशन सडन होता है, म्यूटेशन सडन होता है, अचानक से। आपको पता है कि sudden change in genetic material is the mutation. इन्होंने कहा variation is a gradual, variation जो है ग्रेजुअल होता है, वेरिएशन ग्रेजुअल होता है, ठीक है ना। अब ये चीज़ आपको याद रखनी है। डार्विन, ह्यूगो डी व्रीज का कहना था कि भाई म्यूटेशन रिस्पॉन्सिबल है, डार्विन का कहना था वेरिएशन। इन्होंने कहा एक सिंगल स्टेप लार्ज प्रोसेस है, इन्होंने कहा स्मॉल प्रोसेस है, रैंडम है, डायरेक्शनल लेस है, ये डायरेक्शन डायरेक्शन लेस है, ये directional होता है, म्यूटेशन सडन होता है, वेरिएशन ग्रेजुअल होता है, जो evolution के लिए रिस्पॉन्सिबल है। That is all about to Darwin. अब देखिए किसी ने कहा भाई म्यूटेशन, चलिए देखिए मेरी बात को अच्छे से समझने की कोशिश करना। किसी ने कहा evolution के लिए म्यूटेशन ज़रूरी है, किसी ने कहा evolution के लिए वेरिएशन ज़रूरी है, किसी ने कहा रिकॉम्बिनेशन ज़रूरी है, किसी ने कहा natural selection ज़रूरी है। अब आते हैं हार्डी विनबर्ग। अब आप कहोगे यहाँ से हार्डी विनबर्ग का क्या कनेक्शन है? हार्डी विनबर्ग, अब आते हैं Hardy Weinberg. Hardy Weinberg equilibrium मैं लिख दूँ यहाँ पे। इन्होंने सबका डाउट ही क्लियर कर दिया, इन्होंने सबका डाउट ही क्लियर कर दिया। हार्डी Weinberg equilibrium ये कहता है, भैया देखो ध्यान से सुनना इस चीज़ को, तब समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें। इन्होंने ये कहा कि देखो होता क्या है कि किसी एक ऐसा पॉपुलेशन ले लो, ठीक है, मान लीजिए एक पॉपुलेशन ले लो, दिस इज द पॉपुलेशन. थोड़ा सा सम, समझिएगा चीज़ों को, मैं चाहूँ तो बहुत जल्दी पढ़ा सकती हूँ इसको, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आपके सारे क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो। इन्होंने कहा कि ऐसा है कि कोई एक पॉपुलेशन ले लीजिए, ठीक है, अब उस पॉपुलेशन की क्या-क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए। क्राइटेरिया ये होना चाहिए कि population size should be large, should be large, population बड़ा होना चाहिए, genetic drift कम होना चाहिए, genetic drift लो होना चाहिए। अभी मैं बताऊंगी what is the genetic drift. Chance we can say, जो हम कह सकते हैं uh, जो चेंज, चेंज बाय चांस, इसको हम क्या कहते हैं, change by chance, change in gene or allele, change in frequency, change in frequency of gene और जीनोटाइप जो भी है बाय चांस, मतलब किसी चांस की वजह से अलील फ्रिक्वेंसी अगर चेंज हो जाती है तो उसको हम genetic drift कहते हैं। और genetic drift याद रखना, genetic drift inversely proportional to population size. तो अगर पॉपुलेशन साइज काफ़ी बड़ा है तो जो चेंज होगा वो काफ़ी कम होगा, और पॉपुलेशन साइज काफ़ी छोटा है तो genetic drift उसमें काफ़ी ज़्यादा समझ में आएगा आपको। मैं इसको समझाऊंगी, genetic drift के दो इफेक्ट समझाऊंगी मैं आपको। कहने का मतलब जैसे आपने एक क्विंटल आलू खरीदा, उसमें से दो किलो सड़ गया, कुछ पता चला? ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आपने पाँच किलो आलू खरीदा है, उसमें से दो किलो सड़ गया तो आपको ज़्यादा महसूस होगा, अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी परसेंट जो है सड़ गया है कि नहीं। सेम वही चीज़ है genetic drift, change by chance, change by chance, इसको सिवाल राइट इफेक्ट भी कहते हैं, आगे हम लोग इसको पढ़ेंगे। तो genetic drift, अब इन्होंने कहा एक पॉपुलेशन ले लो, लेकिन क्राइटेरिया ये होना चाहिए पॉपुलेशन लार्ज होना चाहिए, रैंडम मेटिंग होनी चाहिए। रैंडम का मतलब कोई भी वहाँ पे मेट कर सके, कोई भी एक दूसरे से मेटिंग कर सके, रैंडम मेटिंग होनी, ये सब एग्जाम में पूछे जाते हैं। और नो म्यूटेशन, वहाँ म्यूटेशन तो नहीं होना चाहिए, वहाँ म्यूटेशन नहीं होना चाहिए। नो natural selection, वहाँ natural selection भी नहीं होना चाहिए। और वहाँ पे नो माइग्रेशन, वहाँ माइग्रेशन भी नहीं होना चाहिए। अब इन्होंने कहा अगर माइग्रेशन हो रहा है तो दोनों डायरेक्शन में होना चाहिए, इम इमाइग्रेशन या ई माइग्रेशन, मतलब कोई एक आ रहा है तो एक जाए, कोई एक जा रहा है तो एक आए, ठीक है। और म्यूटेशन हो रहा है तो म्यूटेशन भी दोनों डायरेक्शन में होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। हार्मफुल हो और यूजफुल दोनों हो। तो इन्होंने कहा कि देखिए एक पॉपुलेशन ले लीजिए, इसके क्राइटेरिया क्या क्या होनी चाहिए, पॉपुलेशन लार्ज होना चाहिए, सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग होना चाहिए, पॉपुलेशन सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग होना चाहिए, इतनी सारी क्राइटेरिया होनी चाहिए। genetic drift कम होना चाहिए, मेटिंग रैंडम होनी चाहिए, म्यूटेशन नहीं होना चाहिए, natural selection नहीं होना चाहिए, और ये सब माइग्रेशन वगैरह नहीं होना चाहिए, वेरिएशन भी नहीं होना। अब इन्होंने कहा कि तब क्या होगा, इस पॉपुलेशन में कोई बाहर नहीं जा रहा, कोई अंदर नहीं आ रहा, कोई म्यूटेशन नहीं हो रहा है। बात तो ये इमेजिनेशन है भाई, ऐसा तो हो नहीं सकता ना, ये इमेजिनेशन है, ये एक इमेजिनरी वो है, सिनेरियो है, इसमें कुछ सच्चाई नहीं है, ऐसा कोई पॉपुलेशन है ही नहीं। तो क्या होगा, वो पॉपुलेशन नॉन इवॉल्विंग होगा। वो पॉपुलेशन क्या होगा, नॉन इवॉल्विंग होगा, नॉन इवॉल्विंग। तो पहली पॉइंट हमें यहाँ से यही समझ में आ गई कि भाई evolution के लिए सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। evolution के लिए नॉन इवॉल्विंग का मतलब वहाँ की, वहाँ की Frequency of allele and frequency of genotype, जो भी वहाँ पे पॉपुलेशन की अलील फ्रीक्वेंसी और जीनोटाइप होंगी constant from generation to generation, from generation to generation. कितनी सिंपल बात है ये, कितनी आसान सी बात है कि भाई अगर आपने एक ऐसा पॉपुलेशन ले लिया जिसमें ये सारी चीज़ें हो रही हैं, कोई बाहर नहीं जा रहा, कोई अंदर नहीं जा रहा, कोई Natural selection नहीं है, कोई माइग्रेशन नहीं है, कोई म्यूटेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो वो पॉपुलेशन में अलील फ्रिक्वेंसी और genotype frequency generation to generation constant रहेगी, मतलब वो पॉपुलेशन नॉन इवॉल्विंग होगा। दैट मीन्स कि evolution के लिए सब जरूरी है, म्यूटेशन जरूरी है, Natural selection जरूरी है, माइग्रेशन जरूरी है, सब जरूरी है। Hardy- Weinberg ने सबको एक किनारे कर दिया। ये चीज़ समझ में आई? ये इमेजिनरी पॉपुलेशन है, ठीक है। तो चलिए अब इन्होंने कहा कि देखिए होता क्या है, Hardy- Weinberg ने अपना दो लॉ दिया। पहला इन्होंने बताया P plus Q equal to one और दूसरा इन्होंने बताया P plus Q का whole square equal to one, मतलब P square plus Q square plus two P की two P Q is equal to one. इन्होंने कहा जहाँ पे ये P है ना, मान लीजिए कि कोई जीन है, कोई जीन है, उसके दो एलील है, एक A है और एक स्मॉल a है, तो ये डोमिनेंट है और ये रिसेसिव है। तो जो P है, P is the frequency of dominant allele and Q is the frequency of recessive allele. मतलब किसी भी पॉपुलेशन में डोमिनेंट और रेसेसिव एलील की फ्रीक्वेंसी एक होती है। तो P क्या है? फ्रीक्वेंसी ऑफ डोमिनेंट एलील, मतलब कैपिटल A, और Q is the frequency of small a, recessive allele की फ्रीक्वेंसी है। और इन्होंने कहा जो P स्क्वायर है, मतलब अब P स्क्वायर का मतलब A, A हो गया ये, है कि नहीं, genotype. This is the frequency of genotype, क्योंकि देखिए अलील में एक ही आएगा, जीनोटाइप में दो आएंगे, कॉम्बिनेशन है कि नहीं, अलील में एक, जीनोटाइप में दोनों एलील आएंगे। तो P स्क्वायर मतलब डोमिनेंट की फ्रीक्वेंसी, डोमिनेंट जीनोटाइप की फ्रीक्वेंसी हो गई। Q स्क्वायर मतलब A, A हो गया, रेसेसिव जीनोटाइप की, ये जीनोटाइप हो गया। और टू पी क्यू हेटेरोजाइगस मतलब ए ए। तो अगर आपको हेटेरोजाइगस की फ्रीक्वेंसी निकालने बोल दिया क्वेश्चन में, तो आपको टू पी क्यू निकालना पड़ेगा। जैसे मैं एक क्वेश्चन, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन बता दूं, तो मेरे पास एक क्वेश्चन है कि दिया है फ्रीक्वेंसी ऑफ डोमिनेंट जीनोटाइप। देखिए फ्रीक्वेंसी ऑफ डोमिनेंट जीनोटाइप दे दिया है zero point zero nine, zero point zero nine. अब बताया कि आप बताओ कि, आ, इसमें, अब मैं सब निकाल देती हूँ, यहाँ से सब निकाल देती हूँ। फ्रीक्वेंसी ऑफ डोमिनेंट अलील निकालेंगे यहाँ से, तो डोमिनेंट जीनोटाइप मतलब कैपिटल ए कैपिटल ए, मतलब पी स्क्वायर है ना ये, Genotype capital A capital P square, तो ये आ जाएगा आपका 0.3 आ जाएगा, मतलब सॉरी ये अंडर रूट हो जाएगा। आप इसको निकालेंगे, पी निकालेंगे तो ये अंडर रूट हो जाएगा 0.09, तो पी कितना आ जाएगा 0.3, तो क्यू कितना आ जाएगा बताओ मुझे। अब आपसे पूछा कि बताओ फ्रीक्वेंसी ऑफ डोमिनेंट अलील क्या है, तो अलील आप पी निकाल लोगे 0.3, रेसेसिव अलील मतलब क्यू निकाल लोगे तो 0.7 आ जाएगा, क्योंकि 1 होता है ना 0.3 प्लस 0.7। अब आपसे पूछ दिया कि बताओ भाई frequency of recessive genotype, recessive genotype मतलब क्यू स्क्वायर निकालोगे ना जीनोटाइप, मतलब ए ए क्यू स्क्वायर देखो यही हुआ ना ए ए, तो आपका ये 0.7, आपका 0.49 के आसपास आ जाएगा। अब आपसे पूछा फ्रीक्वेंसी ऑफ हेट्रोजाइगस, हेट्रोजाइगस निकालने का मतलब आप टू पी क्यू निकालोगे तो ये two into point three into point seven, ये सवाल है। हेट्रोजाइगस की फ्रीक्वेंसी टू पी क्यू निकालोगे, ए ए नहीं निकालोगे, ये निकालोगे। ये हेट्रोजाइगस है, कैपिटल ए स्मॉल है, लेकिन इसकी फ्रीक्वेंसी आपको टू पी क्यू निकालना पड़ेगा। तो हेट्रोजाइगस आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ये भी आया था, capital A small A two P Q के बराबर होता है। Are you getting my points? एक सवाल मैं और बता दूं, एक सवाल आपको ऐसे निकाल बहुत आसानी से बहुत सवाल दिया है कि एक पॉपुलेशन है, ठीक है ना, रैंडम मीटिंग जहाँ पे हो रहा है, एक पॉपुलेशन है, उसमें उन्होंने कहा कि हंड्रेड इंडिविजुअल है, वन सिकिल सेल एनीमिक है, वन सिकिल सेल एनीमिक है इन हंड्रेड इंडिविजुअल, मतलब उस पॉपुलेशन में सौ हैं, उसमें से वन सिकिल सेल एनीमिक है। बड़ा अटपटा सा सवाल है ये। अब बताओ कि डोमिनेंट जीनोटाइप की फ्रिक्वेंसी कितनी होगी। डोमिनेंट जीनोटाइप मतलब पी निकालना है, सॉरी डोमिनेंट अलील की फ्रिक्वेंसी कितनी होगी। अब हम यहाँ से ऐसे निकालेंगे भाई, देखो सिकिल सेल एनीमिक एक रेसेसिव डिसऑर्डर है। रेसेसिव मतलब ये स्मॉल ए स्मॉल ए में ये एक्सप्रेस होगा, ये रेसेसिव डिसऑर्डर है, स्मॉल ए स्मॉल ए, तो small A small A one out of hundred, small A small A मतलब क्यू स्क्वायर, तो क्यू बराबर ज़ीरो पॉइंट वन, ये क्योंकि ये आ जाएगा आपका क्यू बराबर वन हंड्रेड, तो ये आ जाएगा one by ten that is zero point one. तो क्यू आ गया, रेसेसिव एलील की फ्रीक्वेंसी पॉइंट वन आ गई, तो डोमिनेंट एलील की फ्रीक्वेंसी पॉइंट नाइन आ गई। डोमिनेंट जीनोटाइप की फ्रीक्वेंसी पी स्क्वायर निकाल दोगे point nine into point nine, recessive allele A निकाला ही आपने point one into point one that is one आ गया ना, आ, मतलब जो भी है, सॉरी वन नहीं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है ना, ज़ीरो वन, हम्म, जो भी है। और उसके बाद अगर आपसे पूछ दिया हेट्रोजाइगस तो टू पी क्यू निकालो भाई, टू पी क्यू निकालो, मतलब जो कैरियर होंगे sickle cell anaemia, sickle cell anaemia के कैरियर अगर आपको पूछ दिया तो आपको यही निकालना है, capital A small A, carrier तो यही होते हैं ना, तो आपको कैपिटल ए स्मॉल ए निकालना है टू पी क्यू।
तो two into point one into point seven point nine. अब देखो भाई, क्योंकि मैं क्रैश कोर्स पढ़ा रही हूँ, मैं One Shot लेक्चर पढ़ा रही हूँ, तो मुझे जल्दी से पढ़ाना, अब ध्यान से समझोगे तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। लास्ट चीज़ हम लोग को पढ़ना है natural selection. तो ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, मैं इसका एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, पक्का बनाऊंगी, लेकिन अभी के लिए नहीं, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम कम है, मुझे सारी चीज़ें कवर करनी है। तो let me check the time. बहुत, अरे एक घंटे पच्चीस मिनट हो गए भाई, पाँच मिनट और natural selection के बारे में हम लोग देख लेते हैं। What is the natural selection. देखिए natural selection तीन तरीके का होता है। पहला है directional, ठीक है, दूसरा है stabilizing, stabilizing, और तीसरा है Disruptive. बहुत सिंपल, एकदम ऐसे मैं बताऊंगी आपको कभी भूलेगा ही नहीं। Stabilizing का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो, मान लो कि हमारे पास क्या है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, मैं आपको बता दूं, रॉबिन बर्ड। अभी मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपको बताऊंगी, बहुत सारे एग्जाम्पल बताऊंगी। Sickle cell anaemia, sickle cell trait, actually trait या अनीमिया की बात कर लें हम। आपको पता है जो सिकल सेल ट्रेट वाले पर्सन होते हैं, सिकल सेल ट्रेट का मतलब जिनके पास कैपिटल ए स्मॉल ए वाला होता है, जो कैरियर होते हैं, सिकल सेल ट्रेट मतलब जो कैरियर होते हैं, जिनका फिफ्टी परसेंट आरबीसी नॉर्मल होता है और फिफ्टी परसेंट आरबीसी कैसा होता है, सिकल शेप्ड होता है। मैंने पढ़ाया था आपको जेनेटिक्स में। वो क्या होते हैं ना, वो मलेरिया के लिए रेजिस्टेंट होते हैं, वो मलेरिया के लिए रेजिस्टेंट होते हैं। तो देखिए आपको पता है कि इसके सिकल सेल ट्रेट वाले जो ऑर्गेनिज्म है वहाँ पे ये कंडीशन होती है, मतलब आप सिकल सेल जो जिनका नॉर्मल हीमोग्लोबिन होता है वो H B A H B A normal, जिनको जो सिकल सेल वाले हैं एकदम हंड्रेड परसेंट जिनका आरबीसी सिकल शेप हो जाता है ये है, और कैरियर वाले H B A H B S होते हैं, fifty percent normal fifty percent carrier. तो बताइए प्लाज्मोडियम के लिए कौन आ, मतलब मलेरिया रेजिस्टेंट के लिए कौन सबसे सुटेबल होंगे? मलेरिया रेजिस्टेंट के लिए नेचर इनको सेलेक्ट करेगी? नहीं करेगी, क्योंकि इनका हंड्रेड परसेंट नॉर्मल है। हमने कहा कि जो सिकल सेल ट्रेट वाले हैं, जो कैरियर वाले हैं, जिनका फिफ्टी परसेंट सिकल शेप है, वो मलेरिया के लिए नॉर्म रेजिस्टेंट होते हैं, मतलब उनको मलेरिया नहीं होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो प्लाज्मोडियम है ना, उस वो आर उसका होस्ट आरबीसी है, है ना, उनका होस्ट क्या है, आरबीसी है। तो फिफ्टी परसेंट आरबीसी, अगर आरबीसी का शेप डिस्टॉर्टेड है तो वो उसमें रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे और वो मलेरिया से रेजिस्टेंट होंगे मोस्टली। तो नेचर मलेरिया रेजिस्टेंट के लिए किसको सेलेक्ट करेगी? इनको ना, ये तो मर ही जाएंगे, ये तो जिंदा नहीं रह पाएंगे ना, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आरबीसी इनकी सिकल शेप्ड हो जाती है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट नॉर्मल इनको, मतलब कहने का मतलब ये है कि देखिए ये यहाँ पे एच बी ए है, extreme H B A, H B A, और ये एक्सट्रीम में एच बी एस और एच बी एस, लेकिन इंटरमीडिएट क्या है, H B A H B S. कहने का मतलब एक्सट्रीम को सेलेक्ट नहीं करना, किसको सेलेक्ट करना, केवल इंटरमीडिएट को सेलेक्ट करना, मीन को सेलेक्ट करना। मतलब पीक आपका थोड़ा सा ऐसे चला जाए, पहले ऐसा था, अब ये पीक थोड़ा सा हायर चला जाएगा। मतलब, मतलब पेरीफेरल को सेलेक्ट नहीं करना, इंटरमीडिएट को सेलेक्ट करना इज द stabilizing या सेंट्रीपिटल भी कहते हैं इसको। और क्या कहते हैं, सेंट्रीपिटल भी कहते हैं, सेंट्रीपिटल भी कहते हैं। बात समझ में आ रही है? मतलब आ, मीन को सेलेक्ट नहीं, मीन को सेलेक्ट करना, पेरिफेरल को मतलब इंटरमीडिएट को सेलेक्ट करना, पेरिफेरल को रिजेक्ट कर देना। Are you getting my points? तो ये क्या है, ये क्या है, this is all about the stabilizing. ठीक है, एकदम अच्छे समझ में आ गया। अब आपको पता है मैं रॉबिन बर्ड का एग्जाम्पल क्यों मैंने लिखा। रॉबिन बर्ड ना पहले छोटे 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 बहुत सारे अंडे दिया करती थी, तो इनके ये विएबल नहीं हो पाते थे, मर जाते थे। फिर इसने क्या किया, बड़े बड़े अंडे देना शुरू किया, बड़े बड़े अंडे, तो इनमें माल न्यूट्रिशन हो गया, उनको न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता था, ये भी नहीं सर्वाइव कर पाए। बाद में आज के ज़माने में रॉबिन बर्ड चार इंटरमीडिएट साइज़ के अंडे देती हैं। मतलब नेचर ने क्या किया, ना छोटे को सेलेक्ट किया ना बड़े को सेलेक्ट किया, इंटरमीडिएट को सेलेक्ट किया। तो यह है stabilizing selection. Are you getting my points? ठीक है, चलिए stabilizing तो हो गया। इसको सेंट्रीपिटल मतलब ये आपका एरो अंदर की तरफ आएगा, ध्यान देना, मीन को सेलेक्ट करना। directional का बेस्ट एग्जाम्पल है जिराफ नेक, जिराफ की नेक। और मैंने जिराफ की नेक क्यों नहीं पढ़ाया, लेमार्क और डार्विन का एग्जाम्पल क्यों नहीं पढ़ाया, अभी बताती हूँ। और दूसरा है industrial Melanism, industrial Melanism, ठीक है ना। देखो कितना अच्छा समझ में आएगा आपको अभी। जिराफ, लैमार्क ये कहते थे भाई, लैमार्क कहते थे कि पहले छोटी गर्दन वाले जिराफ थे। सोचो आप, लैमार्क ने organ theory of use and disuse दिया। बात समझ में आ रही है ना, theory of use and disuse किसने दिया था, लैमार्क ने दिया था। यूज एंड डिसयूज का मतलब जो ऑर्गन जितना यूज होगा वो वो उसका डेवलपमेंट होगा, जो यूज नहीं होगा उसका वो डिसअपियर हो जाएगा। तो इसके बहुत सारे क्रिटिसाइज भी इनको किया गया था, बहुत सारे एक्सेप्शन भी हैं, वो अभी आपको पढ़ना नहीं है। तो लैमार्क ने देखिए जिराफ की, लेकिन डार्विन ने कहा नहीं, मैं क्या बताया, हाँ लैमार्क ने के कहा कि लैमार्क ने कहा कि पहले छोटी गर्दन वाले जिराफ थे, और उन्होंने क्या किया कि जब पहले वो घास फूस खाते थे, लेकिन अचानक से कैटास्ट्राफ आया और सारी घास ख़त्म हो गई। अब उन, वो पेड़ों की पत्तियां खाने के लिए अपनी गर्दन को ऊंचा करते थे तो पत्तियों को खाते थे। लेकिन डार्विन ने कहा नहीं, छोटी गर्दन वाले जिराफ और बड़ी गर्दन वाले जिराफ दोनों थे। छोटी गर्दन वाले पहले ज़्यादा थे, बड़ी गर्दन वाले कम थे। लाइक वो वाइट विंग और डार्क विंग बिस्टन, मतलब वो मॉथ वाला एग्जाम्पल, वैसे ही इन्होंने कहा छोटी गर्दन वाले पहले कम थे, सॉरी ज़्यादा थे और बड़ी गर्दन वाले कम थे।
लेकिन जब घास सूख गई तो अब क्या हुआ, प्रोपोर्शन रिवर्स हो गया, बड़ी गर्दन वाले ज़्यादा हो गए, छोटी गर्दन वाले कम हो गए। तो इन्होंने ये कहा कि देखो पहले क्या था, कंडीशन कुछ ऐसी थी, कंडीशन कुछ ऐसी थी कि यहाँ पे थे, यहाँ पे थे बड़ी गर्दन वाले, या मैं ऐसे मान लूँ यहाँ पे एक्सट्रीम पे थे कम जो थे, कम जो थे यहाँ पे छोटी गर्दन वाले थे, ठीक है ना। या मैं इसको Industrial Melanism, वह सेम, पहले वाइट मॉथ ज़्यादा थे और डार्क मॉथ कम थे, ठीक है ना, वाइट विंग ज़्यादा थे, तो चलो वाइट विंग वाले ज़्यादा थे और यहाँ पे डार्क विंग वाले थे, छोटी गर्दन वाले ज़्यादा थे, बड़ी गर्दन वाले कम थे, दोनों को साथ में। लेकिन अब क्या हुआ, नेचर ने इनको सेलेक्ट किया, ये पीक अब यहाँ आ गया, एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो गया। एक डायरेक्शन में शिफ्ट होने का मतलब भाई देखो, जो पहले, जो पहले इंटरमीडिएट था, जो ज़्यादा था वो इस पे आ गया, वो इस पे आ गया, कम पे आ गया, और जो कम था वो ज़्यादा पे आ गया। जो, जो ज़्यादा था, जो मीन पे था वो पेरीफेरल पे आ गया, जो इंटरमीडिएट था वो पेरीफेरल पे आ गया, और जो पेरीफेरल पे था वो इंटरमीडिएट हो, मतलब प्रोपोर्शन रिवर्स हो गया और कर्व एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो गया। बात समझो, इसे directional सिलेक्शन कहते हैं। Disruptive का मतलब कर्व, एक कर्व है, ठीक है ना, और ये एक से ज़्यादा कर्व में शिफ्ट हो जाए, दो कर्व में, मतलब इस तरीके से। यहाँ पे क्या हुआ, इंटरमीडिएट को नेचर रिजेक्ट कर देती है और इंटरमीडिएट को नेचर रिजेक्ट कर देती है और पेरीफेरल को सेलेक्ट, जो पेरीफेरल है उसको सेलेक्ट कर लेती है। इंटरमीडिएट मतलब डाइवर्ज, डिसरप्ट, डाइवर्ज होना, डिसरप्ट, सेंट्रीफ्यूगल इसको कहते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका ये Adaptive radiation. जो Adaptive radiation का मतलब जैसे सीड ईटिंग बर्ड थी वो काफ़ी कम हो गई, उससे जो अलग अलग, मतलब ये पूरा का पूरा हम कह सकते हैं कि जो इंटरमीडिएट था उसको नेचर ने नहीं सेलेक्ट किया, सेलेक्ट किसको किया, अलग अलग टाइप के लोगों को जो पहले कम रहे होंगे या पहले जो नहीं रहे होंगे उनको सेलेक्ट किया, ठीक है। इसके भी एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, लेकिन बस आप ऐसे समझिए कि यहाँ पे एक पीक दो में टूट गई, यहाँ पे इंटरमीडिएट को नहीं, यहाँ पे पेरीफेरल को सेलेक्ट किया, इंटरमीडिएट को रिजेक्ट किया, ठीक है। तो देखिए stabilizing में क्या हुआ, इंटरमीडिएट को सेलेक्ट किया, पेरीफेरल को रिजेक्ट किया। Disruptive में क्या हुआ, पेरीफेरल को सेलेक्ट किया, इंटरमीडिएट को रिजेक्ट किया, और यहाँ पे पीक एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो गया। तो this is all about the natural selection. And last is the genetic drift, जिसके बारे में आपको बता दूं। देखो Genetic drift अभी मैंने बताया, Genetic drift का मतलब अभी ये क्या है, change by chance, change due to chance event, अचानक से किसी वजह से हो जाए चेंज जीन फ्रिक्वेंसी और अलील फ्रिक्वेंसी में किसी पॉपुलेशन को, तो उसको Genetic drift कहते हैं। इसके दो इफेक्ट आपकी बुक में दिया है, एक bottleneck effect है और एक Founder effect है।
Founder effect क्या होता है? Founder effect का मतलब क्या होता है, कोई लार्ज पॉपुलेशन है, जैसे मान लो यहाँ पे दस इंडिविजुअल हैं, यहाँ से कुछ पॉपुलेशन, कुछ मेंबर अलग हो गए, दो अलग हो गए, अब ये कोई नया पॉपुलेशन बना लेंगे, तो इनको हम कहेंगे फाउंडर पॉपुलेशन। तो देखिए इनके अभी जो नई पॉपुलेशन होगी ना, इनका जीनोटाइप इनसे ज़्यादा मैच करेगा, इनसे कम मैच करेगा। तो this is the founder effect. Founder effect किसकी वजह से हुआ कि कोई लार्ज पॉपुलेशन है, वहाँ से कुछ वहाँ से मूव करके और जाके एक अलग पॉपुलेशन बना लिया, तो उनके जीनोटाइप में चेंज आया कि नहीं वहाँ की पॉपुलेशन में, और वहाँ की पॉपुलेशन का जो जीनोटाइप होगा वो फाउंडर पॉपुलेशन से ज़्यादा मैच करेगा। Bottleneck effect का मतलब यह है कि कोई, जैसे मान लीजिए कि कोई ऐसे पॉपुलेशन है भाई, ठीक है ना, बहुत सारी पॉपुलेशन है, कोई कैटेस्ट्राफ आया, प्रलय आया या कुछ भी हुआ या किसी भी टाइप का कैटेस्ट्राफ आया और इनकी पॉपुलेशन काफ़ी कम हो गई, काफ़ी कम हो गई। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब, अब इनकी पॉपुलेशन काफ़ी कम हो गई तो ये फिर तो रिप्रोड्यूस करके कुछ पॉपुलेशन तो बनाएंगे ही ना, कुछ पॉपुलेशन तो बनाएंगे ही। मतलब इनकी पॉपुलेशन बॉटल के पहले बॉटल के बॉटम जैसी थी और अब इनकी पॉपुलेशन बॉटल के नेक जैसी हो गई, ठीक है। तो आ, फिर इसके बाद ये जो भी, अब ये जो नया पॉपुलेशन बनाएंगे, नया पॉपुलेशन इनके जीनोटाइप से ज़्यादा मैच करेगा एज़ कंपेयर टू इनके, ठीक है। तो ये है bottleneck effect. तो आज के लेक्चर में हमने evolution ख़त्म कर दिया और ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आप लोग इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, सारी चीज़ें कवर हो चुकी हैं। और अब अगले लेक्चर में हम लोग ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ को पढ़ेंगे। Thank you.